Good morning friends, edushala में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हम लोग घटना चक्र फ्लो चार्ट नोट्स की सीरीज में भारतीय राज्य व्यवस्था का डिस्कशन कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत का संवैधानिक विकास, कंपनी के शासनाधीन अधिनियम। सबसे पहला है रेगुलेटिंग एक्ट 1773। ये ब्रिटिश संसद द्वारा पारित किया गया था। किस लिए? तो कंपनी में व्याप्त भ्रष्टाचार और कुप्रशासन को दूर करने के लिए। इसमें प्रावधान क्या क्या थे? मद्रास प्रेसिडेंसी और बंबई प्रेसिडेंसी को कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया। साथ ही जो बंगाल का गवर्नर था उसे बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में, और जिसके तहत आगे 1774 में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। आगे देखते हैं पिट्स इंडिया एक्ट 1784। इसमें प्रावधान क्या क्या थे? तो कंपनी के मामलों में सरकारी नियंत्रण में वृद्धि हुई, साथ ही नियंत्रण बोर्ड का गठन किया गया। कंपनी के व्यापार में अहस्तक्षेप की नीति का पालन किया गया। साथ ही कंपनी के व्यापारिक एवं राजनीतिक कार्यों को एक दूसरे से अलग कर दिया गया। आगे देखते हैं चार्टर एक्ट 1786 का अधिनियम, 1786 का अधिनियम। गवर्नर जनरल को विशेष परिस्थितियों में अपने परिषद के निर्णय को रद्द करने का अधिकार दिया गया और साथ ही अपने निर्णयों को लागू करने का अधिकार दिया गया। आगे देखते हैं चार्टर एक्ट 1813। इसमें कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिया गया, लेकिन चाय और चीन के साथ व्यापार पे उनका अधिकार उनके पास सेफ रखा गया। फिर से समझ लीजिए, चार्टर एक्ट 1813 के तहत व्यापारिक अधिकार तो समाप्त कर दिया गया, लेकिन चाय और चीन के साथ जो व्यापार था उनका, उसको बरकरार रखा गया। साथ ही कंपनी के अगले 20 वर्षों के लिए भारतीय प्रदेशों में राजस्व नियंत्रण राजस्व पर नियंत्रण का अधिकार भी प्रदान किया गया। और इसमें सबसे बड़ी चीज़ ये थी कि इसमें प्रथम बार शिक्षा पर खर्च के लिए 1 लाख रुपए का प्रावधान किया गया। आगे देखते हैं चार्टर एक्ट 1833। कंपनी के सभी वाणिज्यिक अधिकार समाप्त कर दिए गए। कंपनी को केवल राजनीतिक कार्य का अधिकार दिया गया और साथ ही बंगाल का गवर्नर अब समूचे भारत का गवर्नर जनरल बन गया। कानून बनाने के लिए गवर्नर जनरल की परिषद में एक कानूनी सदस्य की नियुक्ति की गई और ये पहले सदस्य कौन थे? मैकाले थे, विधि सदस्य। आगे देखते हैं चार्टर एक्ट 1853। इसमें क्या था? नियंत्रण बोर्ड और उनके अन्य पदाधिकारियों का वेतन निश्चित किया गया और कौन करेगा? सरकार द्वारा ही निश्चित किया गया। लेकिन धन कौन देगा? कंपनी देगी। कहां से देगी? भारतीय राजस्व से देगी। डायरेक्टरों की संख्या 24 से घटाकर 18 कर दी गई, जो कि 6 क्राउन द्वारा मनोनीत होने लगे। आगे देखते हैं चार भारत सरकार अधिनियम 1858।
इसमें भारतीय प्रशासन का नियंत्रण कंपनी से छीनकर ब्रिटिश क्राउन को सौंप दिया गया। साथ ही भारत राज्य सचिव, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल दोनों के समस्त अधिकार भारत के राज्य सचिव को सौंप दिया गया। भारत के गवर्नर जनरल का नया नाम अब वायसराय रख दिया गया। साथ ही भारत में ब्रिटिश क्राउन का प्रत्यक्ष प्रतिनिधि बन गया। कौन? वायसराय। आगे देखते हैं ब्रिटिश ताज के शासनाधीन अधिनियम। चलिए अब ब्रिटिश ताज के शासनाधीन अधिनियम में दृष्टिपात कर लेते हैं। भारतीय परिषद अधिनियम 1861, वायसराय को आपातकाल में अध्यादेश जारी करने की शक्ति दे दी गई। साथ ही अध्यादेश लागू करने की अधिकतम अवधि को छह माह तक निर्धारित किया गया। परिषद को कानून बनाने की शक्ति का प्रावधान दिया गया और लॉर्ड कैनिंग द्वारा विभागीय प्रणाली की शुरुआत की गई। वायसराय की कार्यकारी परिषद का विस्तार किया गया। बंबई और मद्रास प्रांत को पुनः प्रदत्त अधिकार वापस कर दिए गए और साथ ही अपने लिए कानून बनाने का संशोधन किया गया। मतलब ब्रिटिश और मद्रास को अपने लिए कानून बनाने का अधिकार लौटा दिया गया। साथ ही अब देखते हैं भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। तो इसमें ब्रिटिश विधान परिषद के सदस्यों को बजट पर विचार प्रकट करने का अधिकार दिया गया। सार्वजनिक हित के मामलों में विधानमंडल के सदस्यों को छह दिन की पूर्व सूचना देकर प्रश्न पूछने का अधिकार भी दिया गया और साथ ही सीमित अर्थों में निर्वाचन पद्धति का आरंभ किया गया। तो ध्यान रखिएगा, सीमित अर्थों में निर्वाचन पद्धति का अधिकार अठारह सौ बानवे के अधिनियम में है। भारतीय परिषद अधिनियम 1909, इसका अन्य नाम है मार्ले मिंटो सुधार। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का की व्यवस्था इसने की और केंद्रीय विधानमंडल के सदस्यों को बजट पर मत देने का अधिकार नहीं दिया गया। ठीक है, केंद्रीय विधानमंडल के सदस्यों को बजट पर मत देने का अधिकार नहीं दिया गया इसमें। आगे देखते हैं भारतीय परिषद अधिनियम 1909 के बारे में प्रसिद्ध कथन क्या है? तो गांधी जी ने इस एक्ट के बारे में क्या कहा? तो उन्होंने कहा इस एक्ट ने हमारा सर्वनाश कर दिया। रैमजे मैकडोनाल्ड ने ये सुधार प्रजातंत्रवाद और नौकरशाही के मध्य एक अधूरा और अल्पकालीन समझौता है, ये रैमजे मैकडोनाल्ड ने कहा। अगला देखते हैं भारत शासन अधिनियम 1919, इसका अन्य नाम क्या है? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। प्रांतों में द्वैत शासन का प्रारंभ किया गया और पहली बार उत्तरदायी शासन शब्दों का स्पष्ट प्रयोग किया गया। आगे देखते हैं प्रांतीय विषय आरक्षित और हस्ताक्षरित में विभाजित कर दिए गए। साथ ही चैम्सफोर्ड, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट के आधार पर यह हुआ। क्या हुआ? प्रांतीय विषयों का विभाजन। आगे देखते हैं भारत सरकार अधिनियम 1935, अगला है भारत शासन अधिनियम 1935। इसमें प्रावधान क्या क्या थे? संघीय लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान था, साथ ही साथ ही अखिल भारतीय संघ की स्थापना का प्रावधान किया गया और द्वैध शासन प्रांतों में समाप्त कर दिया गया और केंद्र में लागू कर दिया गया। स्वायत्ता, प्रांतों को स्वायत्ता दी गई, सुशासन प्रांतों को दोहरे शासन के स्थान पर सुशासन प्रदान किया गया, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, इसमें आगे देखते हैं 1935 के ही प्रावधान में गवर्नर को अध्यादेश जारी करने का अधिकार, साथ ही सांप्रदायिक और वर्गीय मतदाता मंडल का विस्तार किया गया और भारत के वर्तमान संवैधानिक ढांचे का एक स्रोत के रूप में काम किया इसने। द्विसदनीय केंद्रीय विधानमंडल को द्विसदनीय बनाया दिया गया और साथ ही शक्तियों का विभाजन केंद्र एवं प्रांतों में कर दिया गया। फेडरल न्यायालय की स्थापना की गई 1937 में इसी के प्रावधान के आधार पर। और नेहरू जी का कथन है, एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं, गुलामी का अधिकार पत्र और दासता का अधिकार पत्र, अनुदेश प्रपत्र इसी को कहा गया। राज्य की नीति निर्देशक तत्व के रूप में इसमें समावेशित किया गया है। आगे देखते हैं, भारत के संविधान में 1950 में 1935 से काफी प्रावधानों को लिया गया और जिनको नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत भी समावेशित किया गया है। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1936 में भारत सरकार अधिनियम 1935 को अस्वीकृत कर दिया गया था। अब देखते हैं भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947। तो भारत शासन अधिनियम 1947 के मुख्य प्रावधान क्या क्या थे? अविभाजित भारत का विभाजन कर भारत एवं पाकिस्तान नामक दो स्वतंत्र अधिराज्यों में बांट दिया गया। साथ ही 15 अगस्त 1947 से भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश संप्रभुता की समाप्ति हो गई। दोनों अधिराज्यों की भारतीय सॉरी दोनों अधिराज्यों की संविधान निर्माती सभा को संविधान बनाने का अधिकार प्रदान कर दिया गया। साथ ही दोनों अधिराज्यों को ब्रिटिश राष्ट्रमंडल से अलग होने की स्वतंत्रता भी दी गई। भारत का राज्य सचिव पद समाप्त हो गया। आगे देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग था। कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना 1774 में हुई। प्रथम प्रधान प्रथम सेना प्रधान सेनापति की शक्तियां सर्वप्रथम किसमें व्याप्त थी? लॉर्ड कॉर्नवालिस में व्याप्त थी। भारत के प्रथम Governor general Lord William Bentinck है। कानून बनाने में भारतीय प्रतिनिधियों को शामिल करने की शुरुआत की गई, भारतीय परिषद अधिनियम 1861। आगे देखते हैं, केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों में गैर सरकारी सदस्यों की संख्या बढ़ाई गई अठारह सौ बानवे में। वर्मा को भारत से अलग किया गया 1937 में। ध्यान रखिएगा, वर्मा को भारत से अलग 1935 के अधिनियम के तहत किया गया था और 1937 में उसे क्रियान्वित किया गया है। आगे देखते हैं, भारत सरकार अधिनियम 1919 को जाना जाता है चैम्सफोर्ड, मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड के नाम से। सर्वप्रथम उत्तरदायी शासन शब्द का प्रयोग 1919 के अधिनियम में किया गया। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 के अधिनियम में की गई। संविधान सभा की सर्वप्रथम मांग स्वराज पार्टी ने, संविधान सभा की सर्वप्रथम मांग किसने की थी? तो स्वराज पार्टी ने की। सर्वप्रथम भारत में संविधान सभा के गठन का विचार देने वाले व्यक्ति कौन थे? एम एन राय। सर्वप्रथम भारत में संविधान सभा के गठन का विचार देने वाले व्यक्ति एम एन राय थे, 1934 में इन्होंने दिया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में ने पहली बार संविधान सभा की मांग की 1934 में। भारतीय, भारतीय संविधान सभा चुनी गई थी अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा। आगे देख लेते हैं संविधान सभा एवं निर्माण प्रक्रिया। अब देखिए संविधान सभा का, संविधान सभा का गठन 1946 के कैबिनेट मिशन के द्वारा किया गया था। इसमें भारतीय संविधान का निर्माण कैबिनेट मिशन योजना 1946 द्वारा गठित संविधान सभा द्वारा किया गया। कुल महिलाएं इसमें 15 थी। प्रथम बैठक इसमें 9 दिसंबर 1946 को ही, जिसके अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा थे। बाद में इसके अध्यक्ष बने राजेंद्र प्रसाद, जो कि स्थायी अध्यक्ष थे। कुल अधिवेशनों की संख्या 11 है। ध्यान रखिएगा, 9 तारीख को प्रथम बैठक हुई तो उसमें अस्थायी अध्यक्ष थे सच्चिदानंद, बाकी 11 को बैठक हुई तो उसमें स्थायी अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद जी बने। कुल 11 अधिवेशन हुए और संविधान अंगीकृत करने की तिथि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास रही। अंतिम बैठक 24 जनवरी 1950 को हुई और 26 जनवरी 1950 से संविधान पूर्णतः लागू हो गया। आगे देखते हैं कुछ समितियां और उनके अध्यक्ष। राजेंद्र प्रसाद ये प्रक्रिया नियम समिति के अध्यक्ष थे और संचालन समिति के अध्यक्ष थे। बी आर अंबेडकर जी प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। जवाहरलाल नेहरू जी संघीय समिति के और संघीय संविधान समिति के। संघीय समिति, सॉरी, संघीय शक्ति समिति और संघीय संविधान समिति, जितनी भी समितियों में अगर संघीय आएगा तो उसमें आप जवाहरलाल नेहरू मार सकते हैं। आगे देखते हैं सरदार पटेल, ये प्रांतीय संविधान समिति, मूल अधिकार समिति, अल्पसंख्यक और जनजातीय समिति के अध्यक्ष रहे। आगे देखते हैं संविधान सभा का निर्माण चुनाव परिणाम। संविधान सभा का चुनाव परिणाम और कुल सीटें। दो सौ छियानवे सीटें ब्रिटिश भारत से रही, जिसमें 208 पे कांग्रेस और मुस्लिम तिहत्तर सीट पे और अन्य पार्टियाँ 15 सीट पे विजयी हुई थी। अगला फैक्ट है, भारतीय सॉरी संविधान सभा के प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव कब पेश किया? तो 13 दिसंबर 1946 को किया। संविधान सभा के लिए चुने गए, संविधान सभा के लिए चुनाव हुआ था जुलाई अगस्त 1946 को। अंतरिम सरकार का गठन 2 दिसंबर 1946 को हुआ था। संविधान लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को। और संविधान सभा के कुल सदस्य कितने थे संविधान सभा में? तो तीन सौ नवासी सदस्य थे, 389। अगला है प्रारूप समिति, इसका गठन 29 अगस्त 1947 को किया गया। कुल सदस्य 7 थे। अध्यक्ष इसके बी आर अंबेडकर थे। अन्य सदस्य देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछता है। एन गोपाला स्वामी अयंगर, अल्लाद कृष्ण स्वामी अयंगर, के एम मुंशी और मोहम्मद सादुल्ला, बी एल मित्र और डी पी खेतान। बाद में किसको स्थान मिला? तो बी एल मित्र के स्थान पे एन माधवराव को मिला और डी पी खेतान के स्थान पे टी टी कृष्णामाचारी को स्थान मिला। संविधान सभा के सदस्य निर्वाचित किए गए 10 लाख प्रति व्यक्ति पर एक प्रतिनिधि के अनुपात में। कैबिनेट मिशन के सदस्य कौन-कौन थे? पैथिक लॉरेंस, स्टेफर्ड क्रिप्स और ए बी अलेक्जेंडर। संविधान संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत, ये किसने कहा? कि ग्रीनले ऑस्टिन ने कहा। प्रारूप समिति का गठन 29 अगस्त 1947 को किया गया था। तदर्थ झंडा समिति के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद जी थे। आगे देखते हैं भारत के प्रथम और अंतिम गवर्नर जनरल या वायसराय रॉबर्ट क्लाइव, ये बंगाल के गवर्नर थे। कब से कब तक? सत्रह सौ अट्ठावन से 1760 तक इनका पहला कार्यकाल रहा। और दूसरा कार्यकाल जब प्ला, प्ला जो है बक्सर का युद्ध हुआ तो उसके बाद जो इलाहाबाद की संधि हुई उस समय ये आए 1765 से 1767 में ये रहे, दो कार्यकाल रहा इनका। फिर वारेन हेस्टिंग आते हैं 1774 से सत्रह सौ पचासी तक इनका कार्यकाल रहेगा और ये भारत के प्रथम सॉरी बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल रहेंगे। लॉर्ड विलियम बेंटिंक 1833 से 35, ये भारत के प्रथम गवर्नर जनरल हैं। लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ अट्ठावन से अठारह सौ बासठ, ये भारत के प्रथम वायसराय हैं। लॉर्ड माउंटबेटन अगस्त 1947 से जून 1948 तक इनका कार्यकाल रहा और ये स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल हैं। सी कृष्णामाचारी ये जून 1948 से जनवरी 1950 तक रहे और स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल थे ये। आगे देखते हैं संविधान सभा के महत्वपूर्ण तथ्य। पहली बार बैठक 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई। अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा रहे, स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद रहे, संवैधानिक सलाहकार सर बी एन राव थे। संविधान निर्माण में लगा समय दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन। प्रारूप पर बहस हुई 114 दिन तक और कुल व्यय कितना हुआ? तिरसठ लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस रुपए। कुल वाचन तीन वाचन हुए। संविधान अपनाया गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। संविधान लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को। आगे देख लेते हैं अंतरिम सरकार का गठन, ये पूछा जाता है, इसको इग्नोर मत कीजिएगा। मंत्री और मंत्रालय, जे एल नेहरू ये विदेश और राष्ट्रमंडल मामलों से संबंधित रहे। वल्लभ भाई पटेल सूचना एवं प्रसारण तथा गृह मंत्री रहे। श्री राजगोपालाचारी ये शिक्षा मंत्री। लियाकत अली ये वित्त मंत्री थे। जोगेंद्र नाथ मंडल ये विधि मंत्री हैं। आसफ अली रेल से संबंधित हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि मंत्रालय। डॉक्टर सी एच भाभा इन्हें कार्य एवं खनन शक्ति मिली। बलदेव सिंह रक्षा मंत्रालय। आई आई चुंदरी वाणिज्य। आगे देख लेते हैं भारतीय संविधान के स्रोत। तो संविधान का स्रोत का सबसे बड़ा जो पॉइंट रहा वो 1935 का अधिनियम रहा। उसके अलावा विश्व के कई देशों से कई कई चीजें ली गई हैं। चलिए देखते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका से क्या क्या लिया गया। तो सबसे पहले उद्देशिका का विचार लिया गया, न्याय के पुनर्विलोकन की शक्ति वहीं से ली गई, साथ ही न्यायपालिका की स्वतंत्रता का प्रावधान भी वहीं से लिया गया। मूल अधिकार और उपराष्ट्रपति का पद वहीं से लिया गया है और राष्ट्रपति पर महाभियोग भी वहीं से लिया गया है। कनाडा से क्या क्या लिया गया? सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था ये कनाडा से लिया गया। केंद्र द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति और उच्चतम न्यायालय का परामर्शी न्याय निर्णयन ये भी कनाडा से लिया गया। अवशिष्ट शक्तियां केंद्र में निहित होंगी, ये भी कनाडा से लिया गया है। ब्रिटेन से क्या क्या लिया गया? तो ब्रिटेन से लिया गया संसदीय शासन प्रणाली, विधि का शासन, मंत्रिमंडलीय प्रणाली, एकल नागरिकता, द्विसदनीय प्रणाली, विधायी प्रक्रिया, संसदीय विशेषाधिकार और परमाधिकार का लेख। आगे देख लेते हैं आयरलैंड से क्या क्या लिया गया। तो आयरलैंड से नीति निर्देशक तत्व, राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति, राज्यसभा में कुछ सदस्यों का नामांकन, ये आयरलैंड से लिया गया। दक्षिण अफ्रीका से क्या लिया गया? संविधान संशोधन की प्रक्रिया और राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन, ये दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। जापान से क्या लिया गया? विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया।
रूस से क्या लिया गया? मूल कर्तव्य, प्रस्तावना में न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक शब्द। अब कुछ देख लेते हैं कि ऑस्ट्रेलिया से क्या क्या लिया गया। तो संयुक्त बैठक का प्रावधान ऑस्ट्रेलिया से लिया गया, साथ ही में उद्देशिका तो ली गई यूएसए से, लेकिन उद्देशिका की भाषा ऑस्ट्रेलिया से ली गई। व्यापार और वाणिज्य यहीं से लिया गया। व्यापार, वाणिज्य और समागम की जो स्वतंत्रता है अनुच्छेद 19 के तहत वो यहीं से लिया गया। समवर्ती सूची का प्रावधान भी यहीं से लिया गया ऑस्ट्रेलिया से। आगे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में सर्वोच्च है संविधान। भारतीय संविधान में आपात उपबंध कहाँ से लिया गया? तो जर्मनी के वाइमर संविधान से लिया गया। राष्ट्रपति के विचारार्थ राज्यपाल द्वारा विधेयक सुरक्षित रखने का प्रावधान कनाडा से लिया गया। भारत सॉरी विश्व का प्रथम लिखित संविधान यूएसए का है। आगे देखते हैं उद्देशिका। उद्देशिका या जिसे प्रस्तावना भी कहते हैं, ये 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुतकर्ता जवाहरलाल नेहरू जी थे और 22 जनवरी 1947 को इसे अंगीकृत किया गया था, 22 जनवरी 1947 को। आगे देखते हैं उद्देशिका की विषय वस्तु क्या है, तो इसमें मूल तत्व देखते हैं। संपूर्ण सम, प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य। न्याय, इसमें तीन तरह के न्याय दिए गए हैं, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। समता दो दी गई है, कौन कौन सी? प्रतिष्ठा और अवसर की समता। स्वतंत्रताएं पांच हैं, कौन कौन सी? विचार, अभिव्यक्ति, धर्म, विश्वास और उपासना की स्वतंत्रता। आगे देख लेते हैं। अब उद्देशिका में बयालीसवीं संविधान संशोधन द्वारा समाजवादी और अखंडता, साथ ही पंथ निरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया। तो समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में शामिल किया गया। उद्देशिका पर उच्चतम न्यायालय क्या देखते हैं स्वीकृति, मुंबई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया वाद में स्वीकृति दी। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में इसे स्वीकार किया गया। अच्छा ध्यान रखिएगा, इसकी धारणा जो है प्रस्तुत की गई थी इसमें मुंबई वाले में, और केशवानंद भारती में इसे स्वीकार किया गया पूर्णतः, और बेरूबारी वाद में इसे अस्वीकृत किया गया था। किस रूप में? संविधान के भाग के रूप में। असल में ये मुद्दा इसमें संशोधन से जुड़ा हुआ था, जो कि ये संविधान संशोधन पढ़ेंगे तो आगे देखेंगे। तो संविधान का भाग होगा तभी तो इसमें तीन सौ अड़सठ का संशोधन होगा, उसी बात पे ये केसेस थे। तो तीनों केसेस याद रखिएगा। आगे देखते हैं परीक्षा उपयोगी दृष्टि। संविधान की आत्मा है उद्देशिका। उद्देशिका को राजनीतिक जन्मपत्री किसने कहा? के एम मुंशी ने।
डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा किसको? अनुच्छेद 32 के तहत प्रदत्त संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। संविधान को पवित्र दस्तावेज बी आर अंबेडकर ने। उद्देशिका देख लेते हैं। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्राप्त, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर आज अपनी इस संविधान सभा में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी मिति मार्ग शुक्ल संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। चलिए अब अनुसूचियां देख लेते हैं। तो संविधान में कुल 12 अनुसूचियां हैं, तो चलिए उनका डिस्कशन कर लेते हैं। सबके बारे में दिया है। प्रथम अनुसूची, इसमें राज्य और संघ क्षेत्र का वर्णन है। दूसरी अनुसूची में राष्ट्रपति तथा अन्य उच्च पदाधिकारियों के वेतन से संबंधित। तीसरी अनुसूची शपथ और प्रतिज्ञान से संबंधित है। चौथी राज्यसभा में स्थानों का आवंटन। पांचवी अनुसूची, ये पांचवी और छठवीं जरूर याद रखिएगा, अनुसूचित क्षेत्रों, अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उपबंध करता है। फिर से सुन लीजिए, अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में ये उपबंध करता है। छठी अनुसूची असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में है। तो ध्यान रखिए, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम को छोड़कर पांचवी अनुसूची में रेस्ट ऑफ जनजातीय क्षेत्र हैं और छठी में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम शामिल है। आगे देखते हैं सातवीं अनुसूची, संघ संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची में केंद्र एवं राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन है। आठवीं अनुसूची में भाषाओं को शामिल किया गया है। नौवीं अनुसूची में कुछ अधिनियमों और विनियमों का विधि मान्यीकरण है। दसवीं अनुसूची में दल बदल के आधार पर योग्यता या अयोग्यता कह लीजिए। ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायतों से संबंधित प्रावधान है। बारहवीं में नगर पालिका से संबंधित उपबंध है। आगे देख लेते हैं शासन प्रणाली। प्राचीन रूप में राजतंत्र, जहां राजा होते थे शासक, पद और मानसिक होते थे, सत्ता का स्रोत स्वयं राजा था, उदाहरण के लिए छोड़ दीजिए। आधुनिक में देखते हैं लोकतंत्र, जहां शासक प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति होते हैं, पद योग्यता होती है और सत्ता स्रोत जनता होती है। उदाहरण के लिए अमेरिका, ब्रिटेन, भारत, फ्रांस और कनाडा।
और सत्ता स्वयं राजा यहाँ चलाता था। उदाहरण इसमें Saudi Arab, UAE, Oman, Qatar, Bhutan आदि है, जहाँ अभी भी राजा है। लोकतंत्रात्मक शासन प्रणाली के मुख्य देख लेते हैं क्या है। इसके दो स्तंभ है, एक तो अध्यक्षीय प्रारूप है और एक संसदीय तरह का है। इसमें जो अध्यक्षीय तरह का है उसमें राष्ट्राध्यक्ष जो होता है वो राष्ट्रपति होता है, जिसके पास सरकार का प्रमुख भी होता है और साथ ही राज्य का भी प्रमुख होता है वो। और संसदीय व्यवस्था में इससे इतर राष्ट्र का प्रमुख तो होता है ये राष्ट्रपति, लेकिन शासन का प्रमुख राष्ट्रपति न होकर प्रधानमंत्री होता है। राज्य का ये वास्तविक प्रमुख राष्ट्रपति होता है यहाँ पे, और संसदीय व्यवस्था में राज्य का यहाँ पे नामित प्रमुख होता है और वास्तविक प्रमुख प्रधानमंत्री होता है। ये यूपीएससी में भी कई बार पूछा गया है क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। और इसके सर्वश्रेष्ठ उदाहरण ब्रिटेन और भारत है। राज्य के महत्वपूर्ण तत्व, राज्य के चार महत्वपूर्ण तत्व हैं। सबसे पहले तो जनसंख्या, भूभाग होनी चाहिए। भूभाग होगा तो फिर जनसंख्या भी चाहिए, और जनसंख्या है तो फिर एक सरकार चाहिए, और सरकार कैसी चाहिए? संप्रभु चाहिए। आगे देखते हैं, संसदीय शासन प्रणाली का दूसरा नाम मंत्रिमंडलीय शासन प्रणाली भी है। अध्यक्षीय शासन प्रणाली का दूसरा नाम राष्ट्रपतीय शासन प्रणाली है। संसदीय शासन प्रणाली का जनक ब्रिटेन को माना जाता है। भारत में सत्ता का एकमात्र सूत्र जनता है। भारत एक गणतंत्र है, इसका आशय क्या है? तो यह भारत मतलब राज्य का प्रमुख राष्ट्रपति निर्वाचित होगा, मतलब जो राज्य का सर्वोच्च पद है वो वंशानुगत न होके जनता द्वारा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाएगा। भारत का संविधान, भारत का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व क्या है? संप्रभुता। राज्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व क्या है? संप्रभुता। भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद किसने कहा? जी आइंस्टीन ने। भारत को अर्धसंघात्मक राज्य किसने कहा है? केसी फियर ने कहा है। आगे देख लेते हैं राष्ट्रीय प्रतीक। तो इसमें सबसे पहले राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा को देखते हैं। इसके अभिकल्पनाकर्ता कौन है? पिंगली वेंकैया। इसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है? तीन अनुपाते दो। कब अपनाया गया? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को यह अपनाया गया। पट्टी का रंग केसरिया जो है वो साहस और बलिदान का प्रतीक है। सफेद शांति और सच्चाई का प्रतीक है। हरा उर्वरता और समृद्धि का प्रतीक है। आगे देखते हैं, चक्र का रंग नीला है और इसमें 24 तीलियां हैं। प्रतीक प्रगति एवं न्याय, न्याय की प्रतीक है ये। और इसमें अशोक स्तंभ सारनाथ से लिया गया है। जो इसमें अशोक स्तंभ है वो सारनाथ से लिया गया है। अब देखते हैं राज चिन्ह अशोक स्तंभ।
राज्य का जो चिन्ह है अपना अशोक चिन्ह, वो सारनाथ से लिया गया। अंकित शब्द क्या है? सत्यमेव जयते, ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है। अपनाया गया कब? ये 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया। सिंहों की संख्या चार है, तीन दिखता है, एक पीछे की तरफ है। नीचे अंकित है दाएं बैल, मध्य अशोक चक्र और बाएं घोड़ा। आगे देखते हैं राष्ट्रगान जनगण मन गीतांजलि से लिया गया। रचयिता रविन्द्रनाथ टैगोर है। 24 जनवरी 1950 को इसे अपनाया गया और 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता अधिवेशन में प्रथम बार ये गाया गया था। गायन अवधि बावन सेकंड की है। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है, जो कि आनंद मठ से लिया गया है। इसके रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी जी हैं। इसे अपनाया गया 24 जनवरी 1950 को। प्रथम गायन अठारह सौ छियानवे में हुआ था। राष्ट्रीय पंचांग, ये अपना राष्ट्रीय पंचांग शक संवत पर आधारित है और जो ये जनवरी फरवरी है ये ग्रेगोरियन कैलेंडर है। 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को ये अपनाया गया था। अपना प्रथम माह चैत्य होता है और अंतिम माह फाल्गुन होता है। आगे देखते हैं अन्य राष्ट्रीय प्रतीक। राष्ट्रीय पशु बाघ है, राष्ट्रीय मोर सॉरी पक्षी मोर है, राष्ट्रीय पुष्प कमल है, राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी है, जलीय जीव राष्ट्रीय जलीय जीव डॉल्फिन है, राष्ट्रीय फल आम है, मुद्रा रुपया है और वृक्ष जो है वो बरगद है। आगे देख लेते हैं राष्ट्रीय दिवस और त्योहार। तो यहाँ पे तीन महत्वपूर्ण त्योहार हैं, 26 जनवरी, 15 अगस्त और 2 अक्टूबर, ये जानते ही हैं आप। राष्ट्रीय नदी अपनी गंगा है, ये 2008 में घोषित की गई है। विविध देखते हैं, अपने यहाँ पांच क्षेत्रीय परिषदें हैं। अब उनके मुख्यालय भी देख लेते हैं। जो पूर्वी क्षेत्रीय परिषद है उसका मुख्यालय कलकत्ता में, पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद मुंबई, मध्य क्षेत्रीय परिषद प्रयागराज इलाहाबाद, उत्तरी क्षेत्रीय परिषद नई दिल्ली और दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद चेन्नई है। आगे देख लेते हैं राज्य एवं संघ क्षेत्र, प्रमुख रियायतें और भारत में विलय। तो ये तीन रियायतें जो जम्मू कश्मीर है ये विलय पत्र पर सिग्नेचर के द्वारा 27 सितंबर 1947 को, हैदराबाद पुलिस कार्रवाई द्वारा ऑपरेशन पोलो 17 सितंबर 1948 को, जूनागढ़ जनमत संग्रह द्वारा 20 फरवरी 1948 को। आगे देख लेते हैं भारतीय संविधान, ये पार्ट भी आप जरूर से जरूर कंप्लीट कर लीजिएगा। ये सारे एग्जाम में पूछे ही जाते हैं लगभग, खासतौर से यूपी में तो 3 से 4 क्वेश्चन अनुच्छेद से रहते ही रहते हैं। इनमें आप ये ध्यान रखिएगा कि अगर आप ये याद कर लेंगे, कंप्लीट कर लेंगे तो आपको 4 अनुच्छेद में से ती-, 3 तो बन ही जाएगा।
आइडिया लग जाता है। भाग एक में संघ और उसका राज्य क्षेत्र, अनुच्छेद एक से चार। भाग दो नागरिकता से संबंधित है और पाँच से ग्यारह अनुच्छेद। भाग तीन मूल अधिकार, अनुच्छेद बारह से पैंतीस। भाग चार राज्य के नीति निषेध तत्व, ये छत्तीस से इक्यावन है। भाग चार का मूल कर्तव्य इक्यावन का। भाग पाँच संघ है इसमें बावन से एक सौ इक्यावन। अब संघ में जितनी चीजें हैं उसी से कनेक्ट करते चलिए। कार्यपालिका बावन से अठहत्तर, संसद 79 से 122, राष्ट्रपति के विधायी अधिकार 123 के तहत आते हैं, संघीय न्यायपालिका 124 से एक के, नियंत्रक महालेखा परीक्षक 148 से एक सौ इक्यावन। अगला है भा, भाग छः राज्य से, इसमें एक सौ, यह एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक आता है, अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक। इसमें भी कई हैं, इसको आप पॉज करके देख लीजिएगा, सब कोई आप जरूर देख लीजिएगा, दिखा देता हूँ, आप इसमें स्क्रीनशॉट लेके कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं भाषाई आयोग एवं समितियां। अगला है भाषाई आयोग देख लेते हैं। तो भाषाई आयोग में सबसे पहले है भाषाई प्रांत आयोग। इसका गठन जून 1948 में हुआ और अध्यक्ष इसके एस के धर थे। रिपोर्ट इसने दिसंबर 1948 में सौंपी और इन्होंने कुछ अनुशंसा की। तो देखते हैं, इन्होंने कहा कि राज्यों का गठन प्रशासनिक सुविधा के आधार पर होना चाहिए, न कि भाषाई आधार पर। आगे देखते हैं जेवीपी समिति। जेवीपी समिति का गठन 1948 में, दिसंबर 1948 में किया गया और इसके सदस्य थे जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभि सीतारमैया। इन्होंने अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में अपनी रिपोर्ट सौंपी और अनुशंसा इन्होंने क्या की कि भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन नहीं होना चाहिए। इन्होंने भी भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन को अस्वीकृत कर दिया था। आगे देखते हैं राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन में, राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन उन्नीस सौ तिरपन में किया गया, जिसके अध्यक्ष फजल अली थे और इनके सदस्य देख लेते हैं K M Panikkar, H N Kunzru थे और इन्होंने 1955 में अपनी अनुशंसा दी और इन्होंने कहा भाषाई आधार पर राज्यों के का पुनर्गठन किया जा सकता है, मतलब कि भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की अनुशंसा फजल अली आयोग ने की। आगे देख लेते हैं आंध्र प्रदेश राज्य का गठन।
एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को हुआ इसका गठन और विभाजन दो जून उन्नीस सौ चौदह को इसका दोबारा हुआ, तेलंगाना बन गया इसमें। अब देखते हैं तत्कालिक गठन जो है इसका, जो आंध्र प्रदेश का हुआ था भाषाई आधार पर गठन, वो पोट्टो पोट्टलू श्री रामल्लू की छप्पन दिन की भूख हड़ताल के बाद इनकी मृत्यु हो गई थी, जिसके बाद इस आंध्र प्रदेश का गठन किया गया। विशेषता क्या रही? भाषा के आधार पर गठित देश का ये पहला राज्य था। अगला है विभिन्न राज्यों के गठन की तिथियां देख लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। एक अप्रैल एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश का, एक मई 1960 गुजरात, इसमें डेट मत याद रखिए, सिर्फ आप सन भी याद रखेंगे तो चल जाएगा। गुजरात 1960, नागालैंड उन्नीस सौ तिरसठ में, हरियाणा एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ, हिमाचल प्रदेश जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर, सिक्किम सोलह मई उन्नीस सौ पचहत्तर, मिजोरम बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी, अरुणाचल प्रदेश उन्नीस सौ सतासी, गोवा उन्नीस सौ सतासी, छत्तीसगढ़ दो हज़ार एक नवंबर दो हज़ार, मेघालय उन्नीस सौ बहत्तर में, मणिपुर उन्नीस सौ बहत्तर में, त्रिपुरा भी बहत्तर में, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड ये दोनों 2000 में हुए हैं। एक नवंबर को, एक नवंबर इसका डेट याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ एक नवंबर 2000, उत्तराखंड 9 नवंबर 2000, झारखंड 15 नवंबर 2000 और 2 जून 2014 को डेट सहित याद रखिएगा, 2 जून 2014 को तेलंगाना। जो इधर नियरेस्ट हुए हैं उनकी डेट याद रखना जरूरी है। नागरिकता देख लेते हैं तो नागरिकता ये संविधान के भाग दो में है और अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के तहत इसका वर्णन है। भारत में दो तरह के लोग हैं, एक नागरिक और दूसरे विदेशी। विदेशी में भी दो हैं, एक मित्र होते हैं और एक शत्रु होते हैं। और भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। संसद द्वारा नागरिकता के अधिकार का विधि द्वारा विनियमन किया जा सकता है और ये अनुच्छेद ग्यारह के अंतर्गत। भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 द्वारा संसद ने, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 संसद द्वारा पारित किया गया था। अनुच्छेद 15, 16, 19, 29, 30 के तहत अधिकार जो प्रदान किए गए हैं मूल अधिकार में, वो केवल नागरिकों को मिलते हैं। भारत में नागरिक जन्म से या प्राकृतिक रूप से राष्ट्रपति बनने की योग्यता रखते हैं, जबकि केवल जन्म से नागरिक नागरिक राष्ट्रपति बनने की अधिकारिता सिर्फ अमेरिका में। ध्यान रखिएगा कि भारत में सिर्फ नागरिक होना चाहिए, चाहे वो जन्म से हो या प्राकृतिक जन्म से हो या प्राकृतिक रूप से हो। लेकिन जन्म से नागरिकता अमेरिका में केवल जन्म से नागरिक है तभी उसको माना जा सकता है। दोहरी नागरिकता, राज्यों के पृथक नागरिकता। दोहरी नागरिकता को कहाँ कहाँ अपनाया गया है तो अमेरिका और स्विट्जरलैंड। और दोहरी नागरिकता में देश की अलग और राज्य की अलग नागरिकता होती है। देख लेते हैं और कुछ। पाकिस्तान से भारत को प्रयोजन करने वाले कुछ व्यक्तियों को नागरिकता के अधिकार के बारे में उपबंध अनुच्छेद अनुच्छेद छह करता है। अनुच्छेद सिक्स में इसका उपबंध है। नाग, पाकिस्तान को प्रयोजन करने वाले कुछ व्यक्तियों की नागरिकता का अधिकार के बारे में अनुच्छेद सात में है, जो पाकिस्तान को प्रयोजन कर गए थे। भारत से, भारत के बाहर रहने वाले भारतीय उद्भव के कुछ व्यक्तियों की नागरिकता के बारे में उपबंध अनुच्छेद आठ में है। जब कोई व्यक्ति स्वेच्छा से किसी विदेशी राज्य का नागरिक हो जाता है तो उसकी भारतीय नागरिकता स्वतः ही समाप्त हो जाती है। इसका उल्लेख अनुच्छेद नौ के तहत है, अनुच्छेद नौ में। आगे देखते हैं, नागरिकों के साथ विदेशियों को भी प्राप्त मूल अधिकार। तो अनुच्छेद चौदह, बीस, इक्कीस, इक्कीस क, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस, ये नागरिकों और विदेशियों दोनों को प्राप्त है। आगे देख लेते हैं मूल अधिकार। इसमें कुल छह अधिकार हैं, देख लेते हैं। पहला है समता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अठारह, स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस, शोषण का के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस के बीच में, सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद उनतीस और तीस में है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस में है। आगे देख लेते हैं, महत्वपूर्ण तथ्य है, संसद नए राज्यों के गठन का निर्माण कर सकती है साधारण बहुमत से। भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को मिलाने का अधिकार संसद को है। लोकसभा में संघ राज्य क्षेत्रों के लिए आरक्षित सीटों की संख्या बीस है। राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को बनाए गए राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र की व्यवस्था चौदह राज्य थे और छह संघ शासित प्रदेश थे उस समय। आगे देखते हैं, भारत में नागरिकता से संबंधी कानून संसद बना सकती है और भारतीय संविधान में नागरिकता का उल्लेख भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के तहत किया गया है। भारतीय संविधान नागरिकता प्रदान करती है एकल नागरिकता। अमेरिका में नागरिकता दोहरी है और भारतीय नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन के अनुसार पंजीकरण द्वारा भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के लिए भारतीय मूल के व्यक्ति को भारत में सात साल व्यतीत करने होते हैं। आगे देख लेते हैं नागरिकता की प्राप्ति एवं अंत्य। भारतीय नागरिकता का आधार क्या है? ये जन्म से प्राप्त किया जा सकता है, वंश के आधार पर, पंजीकरण के द्वारा, देशीकरण के आधार पर और अर्जित भूमि के समामेलन के आधार पर भी किया जा सकता है। आगे देखते हैं भारतीय नागरिकता का अंत या लोप। तो भारतीय नागरिकता का अंत या लोप देख लेते हैं। ये सरकार द्वारा वंचित करने पे और किस आधार पे, जब वो नागरिक नागरिकता त्याग दे या फिर किसी अन्य देश की नागरिकता ग्रहण कर ले। आगे देखते हैं नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के बारे में कुछ, ये 10 जनवरी 2000 से लागू है। इसी में कुछ संशोधन किया गया 2019 में, उसी को देखते हैं। नागरिकता देगा भारत अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश के अल्पसंख्यकों को। इन अल्पसंख्यक में कौन-कौन से हैं? हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी, ईसाई, इनको प्राप्त होगी। आगे देखते हैं मूल अधिकार से संबंधित कुछ। अनुच्छेद 21 क के तहत शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा बनाया गया। प्रेस की स्वतंत्रता अंतर्निहित है अनुच्छेद उन्नीस वन क के तहत। मेनका गांधीवाद 1978 संबंधित है अनुच्छेद 21 के अंतर्गत प्रदत्त मूल अधिकार के विस्तार से। मेनका गांधीवाद। सिखों द्वारा कृपाण धारण करने का धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना गया अनुच्छेद 25 का। मौलिक अधिकारों के संरक्षक हैं उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय। आगे देख लेते हैं नागरिकता से संबंधित महत्वपूर्ण अनुच्छेद। तो अनुच्छेद 5 संविधान लागू होने के समय से ही नागरिकता। अनुच्छेद 6 पाकिस्तान को प्रव्रजन कर गए, देखिए जो भारत से पाकिस्तान को प्रव्रजन कर गए उन व्यक्तियों को नागरिकता के संबंध में उपबंध करता है ये। अनुच्छेद 7 पाकिस्तान को प्रव्रजन करने वाले, देखिए थोड़ा सा मिस्टेक, फिर से ध्यान दीजिए। अनुच्छेद 6, अनुच्छेद आर्टिकल 6 क्या कहता है? आर्टिकल 6 कहता है पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले व्यक्तियों के संबंध में नागरिकता। और अनुच्छेद 7 कहता है पाकिस्तान को प्रव्रजन करने वाले व्यक्तियों के संबंध में नागरिकता का प्रावधान। अनुच्छेद 9 ये कहता है विदेशी राज्यों की नागरिकता ग्रहण करने पर भारतीय नागरिकता स्वतः समाप्त हो जाती है। अनुच्छेद 11 कहता है संसद को नागरिकता के संबंध में विधि बनाने का शक्ति है। अनुच्छेद 8 क्या कहता है? ये कहता है भारत के बाहर रहने वाले भारतीय उद्भव के कुछ व्यक्तियों के संबंध में नागरिकता का प्रावधान। मूल अधिकार को देख लेते हैं, अगला चैप्टर है मूल अधिकार अपनाया गया यूएसए से और संविधान में भाग 2 अनुच्छेद 12 से 35 के तहत सम्मिलित है। अब देखते हैं सबसे पहला है संविधान के मूल अधिकारों की संख्या। तो यहाँ है अनुच्छेद 32, उससे पहले इधर से देखते हैं अनुच्छेद 14 से 18 समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से 22 है, शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23 से 24 और धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से 28, शिक्षा संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार 29 से 30 और अनुच्छेद 32 संवैधानिक उपचारों के अधिकार। आगे देखते हैं अनुच्छेद 21, इसमें देखते हैं कुछ विशेष। गोविंद बनाम मध्य प्रदेश राज्य और खड़ग सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के तहत अनुच्छेद उन्नीस वन डी में भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र अबाध्य संचरण का अधिकार अनुच्छेद 21 के जीवन के अधिकार में मिलने वाले पढ़ने पर एकांत के अधिकार से संबंधित है। अनुच्छेद 21 देखते हैं। किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जा सकता है, अन्यथा नहीं। प्रमुख संबंधित वाद देख लेते हैं। ए के गोपालन बनाम मद्रास राज्य, ये 1950 में, मेनका गांधी बनाम भारत संघ, ये 1978 में। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की उचित और न्यायपूर्ण मामले में, फिर से देख लेते हैं, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की उचित एवं न्यायपूर्ण मामले के आधार पर रोक संभव है। आगे देखते हैं प्रमुख अधिकार और शीघ्र विचारण का अधिकार, एकांतवास का के विरुद्ध अधिकार, फांसी में विलंब के विरुद्ध अधिकार, अभिरक्षण में अभिरक्षा में हिंसा के विरुद्ध अधिकार, कार्यस्थल पर महिलाओं के लैंगिक उत्पीड़न के विरुद्ध अधिकार, पैरों में दंड बेड़ियां डालने के विरुद्ध अधिकार, अच्छी सड़कों का अधिकार और प्रतिष्ठा का अधिकार। आगे है जीवन साथी चुनने का अधिकार, ये अनुच्छेद 19 व 21 के तहत है। गरिमापूर्ण जीवन जीने के अधिकार में गरिमापूर्ण ढंग से मृत्यु का अधिकार शामिल है। गैर सरकारी संगठन कॉमन कॉज की याचिका पर निर्णय दिया गया था। ये प्रमुख अधिकार थे जो कि मिले हुए हैं हमें। आगे देखते हैं तो अगला आगे है भाग चार के अनुच्छेद 45 से संबंधित छः वर्ष से चौदह वर्ष की उम्र तक निःशुल्क शिक्षा का अधिकार, ये छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा 21 का अनुच्छेद 21 क में शामिल कर दिया गया। मतलब अब ये मौलिक अधिकार, ये डीपीएसपी से निकलकर छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 में ये अब मौलिक अधिकार में शामिल हो गया और अनुच्छेद 21 क में शामिल कर दिया गया इसको, जहां पे अब 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा दिलाना राज्य का कर्तव्य है। आगे देखते हैं अनुच्छेद इक्यावन क, ये मूल अधिकार से संबंधित है। यहाँ कहा गया है हर, यह हर भारतीय भारतीय का कर्तव्य होगा कि वह अपने बच्चों को, चाहे वह अपनी माता पिता हो या अभिभावक, 6 से 14 वर्ष की उम्र तक शिक्षा सुविधा उपलब्ध कराएंगे। मतलब शिक्षा से संबंधी अधिकार, मूल अधिकार, डीपीएससी और मूल कर्तव्य तीनों में सम्मिलित हैं। आगे देख लेते हैं, इधर कुछ अधिकार दिए हैं जिसकी झलक दिया है, बाकी ये बताया नहीं है कि किस अनुच्छेद में ये सम्मिलित है। आगे इसकी चर्चा उसने किया है, तो जहां इसकी चर्चा उसने की है चलिए फिर वहीं से स्टार्ट करते हैं। इसको यहाँ पे स्किप कर देते हैं क्योंकि कुछ है नहीं इसमें।
अब अनुच्छेद चौदह, विधि के समक्ष समता एवं विधियों का समान संरक्षण। चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको देखते हैं आगे क्या है ये समता का अधिकार। अनुच्छेद चौदह में कहा गया कि विधि के समक्ष समता रखी जाएगी और विधियों का समान संरक्षण रखा जाएगा। अनुच्छेद पंद्रह कहता है केवल धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग, जन्मस्थान के आधार पर विभेद नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद सोलह कहता है लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता प्राप्त होगी। अनुच्छेद सत्रह कहता है अस्पृश्यता, जिसको हम छुआछूत भी कहते हैं, इसका अंत किया जाएगा। अनुच्छेद अठारह कहता है कि किन्हीं विशेष को छोड़ के बाकी उपाधियों का अंत किया जाएगा। अनुच्छेद 19 क्या कहता है? ये कहता है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, और इस अनुच्छेद 19 में छह प्रकार की स्वतंत्रताएं सम्मिलित हैं। कौन-कौन सी हैं देख लेते हैं। तो देखिए अनुच्छेद 19 एक वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अनुच्छेद उन्नीस वन ख, अनुच्छेद उन्नीस एक ख कहा गया है शांतिपूर्ण एवं निरायुध सम्मेलन का अधिकार। मतलब अब देखिए इसको क्रम से ऐसे याद करिए। सबसे पहले बात करेंगे हम अनुच्छेद उन्नीस वन क्या कहेगा, क वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। और जब बात करेंगे तो फिर सम्मेलन बनेगा, कुछ लोग होंगे इकट्ठा होंगे तो सम्मेलन करेंगे, एक सम्मेलन होगा, संगोष्ठी होगा, तो उसके बाद फिर क्या होगा, एक संघ बन जाएगा, एक संघ बन जाएगा, ध्यान रखिएगा। और जब संघ बन जाएगा तो हम अबाध आचरण जो है घूमने की स्वतंत्रता मिल जाएगी, सर्वत्र अबाध संचरण की स्वतंत्रता मिल जाएगी। सबसे पहले हमने बात किया, कुछ लोग इकट्ठा हुए, सम्मेलन हुआ, फिर एक संगम बन गया, एक संघ बन गया। अब उस संघ के प्रचार के लिए हम घूम रहे हैं, हर जगह जा सकते हैं और कहीं भी बस सकते हैं, कहीं भी बस सकते हैं। और बसेंगे तो हमको जीवन यापन के लिए कुछ व्यापार, कारोबार, वृत्ति भी करनी पड़ेगी। तो इस तरह है, इसको इसमें देख लीजिए। अनुच्छेद उन्नीस वन क्या कहेगा, वाक्य व्यक्ति। उन्नीस वन ख क्या कहेगा, शांतिपूर्ण निरायुध सम्मेलन का अधिकार। और उन्नीस वन ग कहेगा संगम व संघ बनाने का अधिकार। उन्नीस वन ख ग, उन्नीस वन घ, घ क्या कहेगा, रा, राज्य क्षेत्र में सर्वत्र अबाध संचरण का अधिकार। उन्नीस वन अंगा क्या कहेगा, राज्य के किसी भाग में निवास करने एवं बसने का अधिकार। उन्नीस वन छह क्या कहेगा, वित्त कारोबार या वित्त व्यापार एवं कारोबार की स्वतंत्रता। आगे देखते हैं अनुच्छेद बीस क्या कहेगा। अनुच्छेद बीस कहेगा दोष सिद्धि के संबंध में, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। उन्नीस सौ सॉरी इक्कीस क्या कहेगा, अनुच्छेद इक्कीस आर्टिकल ट्वेंटी वन कहेगा प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। बाईस में गिरफ्तारी के विरुद्ध कुछ दशाओं में संरक्षण का प्रावधान है। आगे देखते हैं अनुच्छेद तेईस, ये शोषण के विरुद्ध अधिकार है। ये क्या कहेगा, अनुच्छेद तेईस कहेगा मानव दुर्व्यापार एवं बलात् श्रम का प्रतिषेध। चौबीस कहेगा चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों का कारखानों इत्यादि नियोजन में प्रतिषेध। आगे है संपत्ति का अधिकार।
तो संपत्ति का अधिकार समाप्त हो चुका है। पूर्व स्थिति क्या है? ये मूल अधिकार के अनुच्छेद उन्नीस वन च और इकतीस में थी। अनुच्छेद इकतीस, थर्टी वन और उन्नीस वन च में सम्मिलित था। वर्तमान स्थिति इसकी क्या है? तो ये विधिक अधिकार है। संपत्ति का अधिकार विधिक अधिकार है अनुच्छेद 300 क के तहत। और संशोधन किसमें किया गया? तो चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा, चौवालीसवां संविधान संशोधन अनुच्छेद 1978 के द्वारा इसे मूल अधिकार की सूची से बाहर करके इसे एक पृथक विधि अधिकार की सूची में, विधिक अधिकार की सूची में सम्मिलित कर दिया गया। आगे देखते हैं, बंदी प्रत्यक्षीकरण उच्चतम, उच्चतम न्यायालय द्वारा जारी रीट, इसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, उत्प्रेषण, प्रतिषेध और अधिकार परीक्षा सम्मिलित है। आगे देखते हैं अनुच्छेद धार्मिक स्वतंत्रता देख लेते हैं। धार्मिक स्वतंत्रता के तहत 25 से 28 तक सम्मिलित है। तो इसमें प्रत्येक व्यक्ति को अपने धर्म का प्रचार करने का अधिकार है। धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता अनुच्छेद 26 में सम्मिलित है और अनुच्छेद 27 कहता है विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता। अनुच्छेद 28 कहता है कुछ शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना से उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता। आगे देखते हैं संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार। अनुच्छेद 19 आर्टिकल 29 अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, सुरक्षा संबंधी अधिकार उल्लेखित है इसमें। अनुच्छेद 30 में क्या है? तो शिक्षा शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यकों के अधिकार का व्यवस्था करता है ये। अब आपातकाल में देख लेते हैं, तो एक सेकेंड, आपातकाल में बाद में पहले आगे देखते हैं। चलिए ठीक है, देख लेते हैं। आपातकाल में देखते हैं मूल अधिकारों का निलंबन, ये अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के तहत अगर आपातकाल, देखिए आपातकाल दो तरीके से लगाया जाता है, एक अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के तहत, एक अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत। जब तीन सौ अट्ठावन के तहत लागू होगा आपातकाल तो अनुच्छेद 19 स्वतः ही निलंबित हो जाएगा, लेकिन जब अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत आपातकाल लगाया जाएगा तो अन्य मूल अधि-, अन्य मूल अधिकार राष्ट्रपति द्वारा निलंबित किए जा सकते हैं। ठीक है, और चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा यह अंतर्विष्ट किया गया कि किसी भी तरीके से लगाया जाए, चाहे वो अट्ठावन या उनसठ के तहत, लेकिन उसमें दो अधिकार अनुच्छेद उन्नीस, सॉरी, अनुच्छेद 20 और 21 का निलंबन नहीं हो सकता। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने अनुच्छेद 32 को संविधान के अनुच्छेद 32 अर्थात संवैधानिक उपचारों को संविधान की आत्मा कहा है और संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से हटाकर विधिक अधिकार चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा बना दिया गया। उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल संरचना बुनियादी ढांचा के सिद्धांत का प्रतिपादन किया केशवानंद भारती केस में, और ये 1973 में हुआ था। अब देखते हैं शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में लागू हुआ और ये 1 अप्रैल 2010 से लागू है। ध्यान रखिए, फिर से सुन लीजिए, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 ये 1 अप्रैल 2010 से लागू है।
उच्चतम न्यायालय ने सूचना के अधिकार को निहित माना संविधान के अनुच्छेद उन्नीस वन क में। बंदी प्रत्यक्षीकरण अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है तीन माह के लिए। किसी अभियुक्त को स्वयं के विरुद्ध गवाह बनने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता, संविधान के अनुच्छेद बीस तीन के तहत ऐसा प्रावधान है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द के अंतर्गत क्या शामिल है? तो हिंदू इसके अंतर्गत बौद्ध, जैन और सिख को भी शामिल किया गया है। बधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम भारतीय संसद ने उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित किया था। नीति निषेधक तत्व डीपीएसपी देखते हैं। मूल अधिकार और नीति निषेधक तत्व में कुछ अंतर हैं, देख लेते हैं कि क्या अंतर है। ये भाग तीन में है और नीति निषेधक तत्व भाग चार में आता है। मूल अधिकार अमेरिका के संविधान से प्रेरित है, जबकि नीति निषेधक तत्व आयरलैंड के संविधान से प्रेरित है। इसकी प्रवृत्ति नकारात्मक है, ये राज्य पे निषेध लगाता है ना, इसलिए ये नकारात्मक प्रवृत्ति का है। और डीपीएसपी जो है वो सकारात्मक प्रवृत्ति का है। क्यों? क्योंकि राज्य को ये करना है, ये करना है, ये करना है, उपबंध देता है और राज्य को एक दिशा मार्ग प्रदान करता है। ये मूल अधिकार वाद योग्य है, जबकि राज्य के नीति निषेधक तत्व गैर वाद योग्य है। उद्देश्य इसका क्या है मूल अधिकार का? राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना लागू करने के लिए विधान की आवश्यकता नहीं। ध्यान रखिएगा, राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना का उद्देश्य है, मूल अधिकार का उद्देश्य है राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना, और इसे लागू करने के लिए विधान की आवश्यकता नहीं होती। और यहाँ पे डीपीएसपी का उद्देश्य क्या है? सामाजिक एवं आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना। ध्यान रखिएगा, सामाजिक एवं आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना, और इसे लागू करने के लिए विधान की आवश्यकता होती है। आगे देखते हैं परीक्षों दृष्टिकोण क्या है। दृष्टि कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारतीय संविधान में प्रस्तावना एवं नीति निषेधक तत्वों में सम्मिलित है। संसद ने समान परिश्रम अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित किया। पुरुष और स्त्री समान नागरिकों को समान रूप से आजीविका के साधन प्राप्त हैं, अनुच्छेद उनतालीस वन में। समुदाय और भौतिक संसाधनों का स्वामित्व और नियंत्रण इस प्रकार बटा हो जिससे सामूहिक हित का सर्वोत्तम साधन हो, संबंधित प्रावधान अनुच्छेद उनतालीस बी में है। आर्थिक व्यवस्था इस प्रकार चले जिससे धन और उत्पादन साधनों को सर्वसाधारण के लिए अहितकारी संकेंद्रण न हो, यह प्रावधान अनुच्छेद उनतालीस सी में है। आगे देख लेते हैं, तो इसमें है पुरुष एवं स्त्री दोनों को समान कार्य के लिए समान वेतन, ये उनतालीस थर्टी नाइन डी में है। बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़े गए मूल कर्तव्यों की संख्या दस। अब देखिए, अच्छा देखिए, बयालीसवें संविधान संशोधन में ये, ये कह रहा है कि बयालीसवें संविधान संशोधन में मूल कर्तव्य की संख्या कितनी थी, तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन में जब जोड़ा गया मूल अधिकार तो उस समय दस जो है प्रावधान थे, अब ग्यारह है, जिसको छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो में एक जोड़ दिया गया। स्वर्ण सिंह समिति के अध्यक्ष समेत सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? बारह। मौलिक कर्तव्य को प्रभावी बनाने के लिए गठित समिति का नाम क्या था? जे एस वर्मा समिति।
ठीक है, जे एस वर्मा समिति। छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा जोड़ा गया मूल कर्तव्य अभिभावकों द्वारा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा अवसर प्रदान करना। इसी के साथ 11 हो गया इसको जोड़ने से। मूल कर्तव्य देख लेते हैं इक्यावन को। भारत के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि वह संविधान का पालन करे और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करे। अगला है स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखे और उसका पालन करें। तीसरा है भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखे। चौथा है देश की रक्षा करे और आवाहन किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करे। पांचवा मौलिक कर्तव्य क्या है? भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भारतीत्व की भावना का निर्माण करे, जो धर्म, भाषा या प्रदेश, वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से परे हो और ऐसी प्रथाओं का त्याग करे जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो। छठवां क्या है? हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसका परिरक्षण करें। प्राकृतिक पर्यावरण की, जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी, वन्य जीव हैं, रक्षा करें, उसका संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दयाभाव रखें। आठवां मौलिक कर्तव्य है वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करें। नौवां, संपत्ति, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखे और हिंसा से दूर रहे। व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ती हुई प्रगति और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू ले। ग्यारहवां क्या है? जो माता-पिता या संरक्षक हैं वो 6 से 14 वर्ष तक की आयु वाले अपने बच्चों यथास्थिति अपने पाल्य को शिक्षा के अवसर प्रदान करें। ये हो गए हमारे मौलिक कर्तव्य। अब देखते हैं मौलिक कर्तव्य से कुछ। कुल 11 मौलिक कर्तव्य हैं। प्रेरणा स्रोत क्या है मौलिक कर्तव्य का? तो वो सोवियत संघ से ये लिया गया है। अनुशंसा स्वर्ण सिंह की सिफारिश पे लिया गया, स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पे आया था। जोड़ा गया बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा ग्यारहवां मूल कर्तव्य को जोड़ा गया। संविधान में उल्लेख है चार क के तहत अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत। राष्ट्रपति देश का प्रथम नागरिक है और संविधान में प्रावधान क्या है? तो अनुच्छेद बावन से बासठ में इसका प्रावधान है। आगे देखते हैं, राष्ट्रपति के पद की रिक्ति को भरने के लिए चुनाव कराने का समय अनुच्छेद बासठ में आता। अनुच्छेद साठ में क्या है?
राष्ट्रपति द्वारा शपथ व प्रतिज्ञान। इकसठ में क्या है? राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया। इसको हम नीचे से देखते हैं, स्टार्टिंग से हो जाएगा, ठीक है। चलिए, राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद बावन में यह कहा जाता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। तिरपन में यह कहा गया कि संघ की समस्त कार्यपालक शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होगी। अनुच्छेद चौदह में कहा गया कि राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल के द्वारा होगा। पचपन में कहा गया राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति क्या होगी ये बताई गई। अनुच्छेद छप्पन में राष्ट्रपति की पदावधि बताई गई। अनुच्छेद सत्तावन में राष्ट्रपति के पद के लिए किसी व्यक्ति के पुनर्निर्वाचन की पात्रता बताई गई। अट्ठावन में राष्ट्रपति के निर्वाचित होने के लिए अर्हता बताई गई। उनसठ में राष्ट्रपति के पद के लिए शर्त बताई गई। साठ में राष्ट्रपति द्वारा शपथ व प्रतिज्ञान की चर्चा है। अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग की चर्चा है। बासठ में राष्ट्रपति के पद रिक्त को भरने के चुनाव कराने का समय। आगे देख लेते हैं राष्ट्रपति का निर्वाचन। ये संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों द्वारा होता है। निर्वाचन की विधि क्या है? अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली, जो कि एकल संक्रमणीय होती है और गुप्त मतदान होता है। राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली, पौंडीचेरी और जम्मू कश्मीर, तीन केंद्र शासित प्रदेश के प्रतिनिधि राष्ट्रपति के चुनाव में भागीदारी हो लेते हैं। अब देखते हैं राष्ट्रपति के पद की अर्हता क्या है। राज्य, केंद्र या स्थानीय सरकार में लाभ के पद पर वो ना हो, साथ ही वो भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। अब राष्ट्रपति के निर्वाचन का नामांकन उम्मीदवारों, उम्मीदवार के प्रस्तावकों और अनुमोदकों की संख्या कम से कम क्या होनी चाहिए? पचास होनी चाहिए। पचास प्रस्तावक हो, साथ ही पचास अनुमोदक हो। पंद्रह हजार रुपये जमानत राशि होनी चाहिए और जमानत राशि की जब्ती अगर कुल डाले गए मतों का एक बटे छह मत, एक बटे छह भाग से भी कम मत पड़ता है तो जमानत उनकी जब्त हो जाती है। आगे देखते हैं राष्ट्रपति के पद की रिक्तता। तो वो रिक्त कैसे कर सकता है? त्याग पत्र देके कर सकता है, या फिर उनको महाभियोग प्रक्रिया के द्वारा हटाया जा सकता है, या उनकी मृत्यु से उनका पद खाली हो जाता है। उच्चतम न्यायालय द्वारा निर्वाचन को यदि अवैध घोषित कर दिया जाए तब भी राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाता है। आगे देखते हैं राष्ट्रपति पर महाभियोग प्रस्ताव। अब क्लियर है। चलिए, कारण क्या होता है? तो संविधान, सबसे पहले देख लीजिए कि संविधान के अनुच्छेद इकसठ में महाभियोग का उल्लेख किया गया है। और महाभियोग के कारण क्या हो सकते हैं? संविधान का कदाचार, एकमात्र संविधान का कदाचार मतलब संविधान का उल्लंघन। नोटिस चौदह दिन पूर्व देना पड़ता है। नोटिस पर हस्ताक्षर संबंधित सदन के कम से कम एक चौथाई सदस्यों का हस्ताक्षर नोटिस पे होना चाहिए। प्रस्तुत संसद के किसी भी सदन में किया जा सकता है और संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग-अलग कुल सदस्य संख्या के कम से कम दो तिहाई बहुमत से इसको पारित होना आवश्यक है। आगे देखते हैं राष्ट्रपति की शक्तियां। अब देखते हैं इसकी सबसे पहले कार्यकारी शक्ति। तो अनुच्छेद तिरपन कहता है कि संघ की कार्यपालक शक्ति राष्ट्रपति में निहित है होगी और अनुच्छेद सतहत्तर कहता है कि भारत सरकार के समस्त कार्यपालिका कृत्य राष्ट्रपति के नाम पे किए जाएंगे और राष्ट्रपति द्वारा की गई समस्त नियुक्तियां न्यायाधीशों को की नियुक्ति को छोड़कर, अनुसूचित क्षेत्र घोषित करना और तथा उसका प्रशासन करना, ये राष्ट्रपति की कार्यपालक शक्तियां हैं। तो ध्यान रखिएगा कि राष्ट्रपति द्वारा जितनी भी नियुक्तियां की जाती हैं न्यायाधीशों की नियुक्ति को छोड़ के, वो सारी कार्यपालक शक्ति के अंतर्गत आती हैं। तो साथ ही अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और अनुसूचित क्षेत्रों को घोषित करना भी कार्यकारी शक्ति है। अनुसूचित क्षेत्र घोषित करना, इसको आप विधायी शक्ति मत समझिएगा, कार्यकारी शक्ति ही है। न्यायिक शक्ति देखते हैं। न्यायिक शक्ति में उच्च न्यायालय तथा उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति आती है और क्षमा करने की शक्ति अनुच्छेद बहत्तर में वर्णित क्षमा करने की शक्ति या क्षमादान की शक्ति भी न्यायिक शक्ति के अंतर्गत आता है। उच्चतम न्यायालय से सलाह लेने की शक्ति अनुच्छेद एक सौ तिरालीस में वर्णित है, ये भी न्यायिक शक्ति के अंतर्गत आता है। अब अगला देखते हैं विधायी शक्ति। विधायी शक्ति में क्या है? संसद का सत्र आहूत करता है, साथ ही सत्रावसान करता है। और इसका वर्णन अनुच्छेद पचासी में है। अनुच्छेद पचासी कर, कहता है कि राष्ट्रपति संसद का सत्र आहूत करेगा और उसका सदा सत्रावसान व विघटन करेगा। संसद में राष्ट्रपति का विशेष अभिभाषण अनुच्छेद सतासी के अंतर्गत आता है, ये भी विधायिका शक्ति है। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक अनुच्छेद 108 के अंतर्गत आता, आता है और ये भी विधायी शक्ति में निहित है। विधायकों पर अनुमति अनुच्छेद 111 और अध्यादेश जारी करने की शक्ति अनुच्छेद 123, ये भी विधायी शक्ति के अंतर्गत आता है। ध्यान रखिएगा, अध्यादेश उसकी कार्यपालक शक्ति नहीं है, कार्यपालक मत मानिएगा, ये कंफ्यूज कर सकता है आपको। अध्यादेश जारी करने की शक्ति ये विधायी शक्ति के अंतर्गत आता है। आकस्मिक शक्ति देखते हैं। राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत अगर की जाती है तो आकस्मिक शक्ति का वो अंतर्गत आएगी। राज्यों में राष्ट्रपति शासन की घोषणा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन ये भी, और वित्तीय आपातकाल ये भी आकस्मिक शक्ति के अंतर्गत सम्मिलित है। आगे देखते हैं अगला है वित्तीय शक्ति। वित्तीय शक्ति में देखते हैं, धन विधेयक राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही संसद में प्रस्तुत किया जाता है और इसका उल्लेख अनुच्छेद 110 में है। वार्षिक वित्तीय विवरण बजट पेश करवाना ये राष्ट्रपति का वित्तीय शक्ति के अंतर्गत आता है और अनुच्छेद 112 में इसका वर्णन है। राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही आकस्मिक निधियों में से व्यय किया जा सकता है और ये आर्टिकल 267 अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में इसका वर्णन है। वित्त आयोग का गठन वित्तीय शक्ति के तहत होता है। ध्यान रखिएगा, वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद 280 ये वित्तीय शक्ति में आता है। अन्य शक्तियां देखते हैं, ये कार्यपालक शक्तियां मत मारिएगा, यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, कार्यपालक शक्ति नहीं है, ये वित्तीय शक्ति के। अन्य शक्तियां अंतरराष्ट्रीय संधियां और समझौते राष्ट्रपति के नाम पे जो संपन्न हो किए जाएंगे। भारत के साथ अन्य, भारत अन्य देशों के साथ किसी के साथ जो अंतरराष्ट्रीय संधियां करेगा वो राष्ट्रपति के नाम से ही किया करेगा। भारतीय सेना का वो सर्वोच्च सेनापति होता है, साथ ही अंतरराष्ट्रीय मंचों पर मामलों में भारत का प्रतिनिधि होता है। राजदूतों व उच्चायुक्तों को भेजना एवं उसका स्वागत करना यह राष्ट्रपति की शक्ति में आता है। आगे देखते हैं भारत के राष्ट्रपति और उनका कार्यकाल। तो इसमें आपको सारे कार्यकाल याद करने की जरूरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी देख लीजिए, एग्जाम में पूछ सकता है कभी। सबसे पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी, ये 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक रहे। सर्वपल्ली राधाकृष्णन उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक रहे। जाकिर हुसैन ये उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहे। वेंकटगिरी वराहगिरी वेंकटगिरी ये कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे और ये उन्नीस सौ तीन मई उन्नीस सौ उनसठ से बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहे। ध्यान रखिएगा, तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर से बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहे वराहगिरी वेंकटगिरी। आगे देखते हैं न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्ला, ये भी कार्यवाहक रहे। ये भी बीस जुलाई से बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से चौबीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहे और फिर उसके बाद वराहगिरी वेंकटगिरी राष्ट्रपति के रूप में चुन के आए और उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर के रूप में उन्होंने अपना कार्यकाल पूरा क्रम किया और क्रम में ये चौथे व्यक्ति हुए। डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद ये उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक रहे। बीडी जत्ती ये कार्यवाहक हैं, ये उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर मतलब ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर से जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर। देखिए इसमें आपको डेट याद करने की जरूरत नहीं है, आप अगर सन याद रख सकते हैं तो ठीक है, अदरवाइज इतना याद रखिएगा कि कौन कार्यवाहक है और बाकी जो पूर्णकालीन रहे उनके आप ईयर याद कर लीजिएगा।
तो बी डी जत्ती एक कार्यवाहक रहे, इसको छोड़ देते हैं। नीलम संजीव रेड्डी, इनको याद रख लीजिए, ये सतहत्तर से बयासी रहे इनका कार्यकाल। ज्ञानी जैल सिंह, इन्होंने बहुत अच्छा प्रथम पॉकेट वीटो का प्रयोग किया था, प्रथम क्या आज तक इन्होंने ही किया है केवल। उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ सतासी। आर वेंकटरमन उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ बानवे। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे रहे इनका कार्यकाल रहा। के आर नारायणन उन्नीस सौ सत्तानवे से दो हज़ार दो इनका कार्यकाल रहा। दो हज़ार दो से दो हज़ार सात अपने ए पी जे कलाम जी आ गए और दो हज़ार दो से दो हज़ार सात तक ये रहे। प्रतिभा सिंह पाटिल ये दो हज़ार सात से बारह तक रहीं। प्रणब मुखर्जी ये बारह से सत्रह तक रहे और रामनाथ कोविंद ये सोलहवें क्रम में, चौदहवें व्यक्ति में आज तक, मतलब अभी तक ये चल रहे हैं। सत्रह से इनका कार्यकाल शुरू हुआ है। इनका आप व्यक्ति के क्रम में और क्रमानुसार दोनों याद रखिएगा, ये सोलहवें क्रम में और व्यक्ति के अनुसार चौदहवें क्रम में है। आगे देखते हैं राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति। जब राष्ट्रपति क्षमा कर देता है तो वो दंड से पूर्णतः मुक्त हो जाता है। ऐसे हो जाता है जैसे उसने कुछ अपराध किया ही नहीं था, पूरी तरीके से वो मुक्त हो जाता है। लघुकरण, ये इसमें क्या होता है, लघुकरण में दंड के स्वरूप को बदल दिया जाता है। दंड के स्वरूप में, अब ऐसे इसको समझ, याद रखने के लिए ऐसे समझिए, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न से लघु उत्तरीय प्रश्न, मतलब उसके स्वरूप को बदल दिया गया। अब दंड के स्वरूप को बदलना, लघुकरण के तहत वो दंड के स्वरूप को बदलता है, परिहार के तहत दंड की अवधि को बदल देता है। विराम सजा को विशेष परिस्थितियों में कम कर देता है। परिलंबन या प्रविलंबन, इसमें दंड विशेषकर मृत्युदंड पर अस्थायी रोक लगा देता है। आगे देखते हैं राष्ट्रपति की वीटो शक्ति। तो अत्यांतिक वीटो, इसमें विधेयक पर अपनी राय सुरक्षित रखना, यह अत्यांतिक वीटो के अंतर्गत है। निलंबनकारी भी वीटो, विधेयक को आपत्तियों सहित संसद में पुनर्विचार हेतु भेजना, निलंबनकारी वीटो के अंतर्गत आता है। और ये पॉकेट वीटो या जेबी वीटो, ये विधेयक पर कोई निर्णय नहीं करना, मतलब विधेयक को जेब में डाल के रख लेना, उस पर ना तो हाँ बोलना ना तो ना बोलना। अब देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। भारत की तीन सेनाओं का प्रधान सेनापति राष्ट्रपति होता है। किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार राष्ट्रपति के पास है और भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है। दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में शामिल किया गया सत्रहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत। ध्यान रखिएगा, दिल्ली और पौंडीचेरी सत्रहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत शामिल हुए राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में। राष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर भरा जाएगा छह माह के भीतर। राष्ट्रपति की मृत्यु, पदत्याग या पद से हटाए जाने के कारण रिक्ति पर कार्यभार संभालेगा उपराष्ट्रपति। यदि उपराष्ट्रपति ना हो तो भारत का न्यायाधीश संभालेगा। आगे देखते हैं अब तक राष्ट्रपति का कार्यभार संभालने वाले देश के एकमात्र मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्ला जी रहे, जिन, जिन्होंने 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर तक उनका कार्यकाल संभाला। लोकसभा में धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति के अनुसार। राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री से सूचना प्राप्त करने का अधिकार है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 78 के तहत। इसको याद रखिएगा कि राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री से सूचना प्राप्त करने का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 78 में वर्णित है। निर्विरोध राष्ट्रपति निर्वाचित होने वाले एकमात्र राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी जी थे और महाभियोग की कार्रवाई ये अर्धन्यायिक प्रक्रिया है। भारत की कार्यपालिका अध्यक्ष कौन है? भारत का राष्ट्रपति। ध्यान रखिए। तो अगला है महान्यायवादी, महाधिवक्ता और सीएजी। महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल को देखते हैं। ये अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत इनका वर्णन है और पारिश्रमिक ये संविधान द्वारा तय नहीं है और राष्ट्रपति द्वारा ये इनका पारिश्रमिक निर्धारित किया जाता है। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ये कार्य जो है कार्य करते हैं और विशेषता क्या है कि संसद के दोनों सदनों की कार्रवाई में ये भाग ले सकते हैं। और योग्यता क्या है? उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए योग्य है हो और नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। भारत सरकार का सर्वोच्च विधिक अधिकारी ये है। तो इनकी विशेषता ध्यान रखिएगा, ये बासठवीं बीपीएससी में पूछा हुआ है। आगे चलते हैं, परीक्षा उपयोगी दृष्टिकोण। भारत सरकार का प्रथम विधिक अधिकारी होता है और सलाहकार भी होता है। महान्यायवादी अपना पद धारण करता है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। संसद के किसी सदन का सदस्य न होते हुए भी सदन की कार्रवाई में भाग ले सकता है, लेकिन मत नहीं दे सकता। महान्यायवादी राज्य सरकार का प्रथम कानूनी सलाहकार होता है महाधिवक्ता, जिसको एडवोकेट जनरल भी कहते हैं। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसके अंतर्गत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति का वर्णन है, तो वह अनुच्छेद 148 है। ध्यान रखिए, अनुच्छेद 148 महानियंत्रक महालेखा परीक्षक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कैग भारत में नियंत्रक महालेखा परीक्षक को पद से हटाया जा सकता है। जिस रीति और आधार पर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है, उसी आधार पर संसद के दोनों सदनों में विशेष बहुमत द्वारा। नियंत्रक महालेखा परीक्षक की लेखा परीक्षा प्रतिवेदन रिपोर्ट की जांच कौन करता है? तो लोक लेखा समिति करती है। केंद्र सरकार के लेखांकन के कार्य में सीएजी को अलग किया गया 1976 में। फिर देख लीजिए, केंद्र सरकार के लेखांकन के कार्य से सीएजी को अलग किया गया 1976 में। आगे देख लेते हैं, विविध में वित्त आयोग और उनके अध्यक्ष और कार्यकाल दिया हुआ है। तो चलिए देख लेते हैं।
इसमें पहला वित्त आयोग उन्नीस सौ, देखिए इसमें पहला याद रख लीजिए और इधर का पंद्रहवां, चौदहवां और पंद्रहवां याद कर लीजिए। वित्त आयोग पहला उन्नीस सौ इक्यावन में केसी नियोगी इसके अध्यक्ष थे और इनका कार्यकाल बावन से सड़सठ रहा। पहला वित्त आयोग केसी नियोगी की अध्यक्षता में उन्नीस सौ इक्यावन में। चौदहवां वित्त आयोग 2013 में why we Reddy इसके अध्यक्ष रहे और इसका कार्यकाल 15 से 20 रहा। अब पंद्रहवां देख लीजिए 2017 में एन के सिंह की अध्यक्षता में 2020 से 25 तक इनका कार्यकाल है। 2017 में नियुक्ति की गई और एन के सिंह इसके अध्यक्ष हैं। 2020 से 25 के लिए रिपोर्ट सौंपेंगे। आगे देखते हैं महाधिवक्ता, एडवोकेट जनरल। तो राज्य सरकार का प्रथम विधिक सलाहकार होता है ये और नियुक्ति राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है। योग्यता उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्ति होने के लिए योग्य हो, परिश्रमिक राज्यपाल द्वारा निर्धारित किया जाता है और कार्यकाल राष्ट्र राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत रहता है और इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 165 में है महाधिवक्ता। आगे देख लेते हैं नियंत्रक महालेखा परीक्षक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पद की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, इसलिए क्वेश्चन में भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। संवैधानिक प्रावधान इसका अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन के अंतर्गत इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है और वेतन सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान ही है और कार्यकाल इसका छह वर्ष या पैंसठ वर्ष फिक्स है। ध्यान रखिएगा, आपको फंसाएगा वो, कहेगा कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत है ये, तो ये प्रसाद पर्यंत नहीं है क्योंकि इस पद की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, तो संविधान ने इसके कार्यकाल को फिक्स कर रखा है छः वर्ष या पैंसठ वर्ष। कार्य देखते हैं, केंद्र सरकार के लिए केवल लेखा परीक्षण का और राज्य सरकार के लिए लेखा और लेखा परीक्षण दोनों का कार्य करता है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक केंद्र सरकार के लिए केवल लेखा परीक्षण और राज्य सरकार के लिए लेखा और लेखा परीक्षण दोनों। रिपोर्ट सौंपता है राष्ट्रपति को केंद्र के लेखाओं की और राज्यपाल को राज्य के लेखाओं की। आगे देखते हैं विविध, इसमें भारत सरकार देखते हैं तो भारत सरकार, एक मिनट, सरकार बनती है तीन स्तंभों से, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, तीनों के समागम से सरकार का गठन होता है। और विधायिका में दो, राज्यसभा और लोकसभा आती हैं। राज्यसभा में कुल सीटें 250 हैं, लोकसभा में कुल सीटें 550 हैं। और कार्यपालिका में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को सम्मिलित किया जाता है। न्यायपालिका में उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय और जिला न्यायालय सम्मिलित हैं। आगे देखते हैं पंचायती राज से संबंधित समितियां। तो सबसे पहले बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन में गठित हुई, अशोक मेहता समिति 1977 में, जेवी राव समिति 1985 में, एल एम सिंघवी समिति 1986 में, के पी थुंगन समिति 1988 में। चलिए विधान परिषद लाने वाले राज्य देखते हैं तो आंध्र प्रदेश, एक मिनट, तो विधान परिषद देख लेते हैं। तो विधान परिषद में कहाँ कहाँ है? तो ये टोटल छह राज्यों में है, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, तेलंगाना, बिहार और महाराष्ट्र। छह राज्यों में विधान परिषदें हैं। अब दो और होने वाली है, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, देखिए जब ही हो जाए। उत्तर उपराष्ट्रपति देखते हैं। उपराष्ट्रपति योग्यता भारत का नागरिक हो, 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो और राज्यसभा का सदस्य होने के योग्य हो। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति के लिए लोकसभा था और उपराष्ट्रपति के लिए राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता हो। 4 लाख रुपए प्रति माह राज्यसभा के सभापति के रूप में उसे मिलता है। ध्यान रखिएगा, राज्यसभा के सभापति के रूप में वेतन मिलता है, न कि उपराष्ट्रपति के। आपको स्टेटमेंट में फंसा लेगा। निर्वाचन सदन के दोनों सदनों के निर्वाचित एवं मनोनीत सदस्य, इसमें देखिए राष्ट्रपति में केवल निर्वाचित सदस्य थे, उपराष्ट्रपति में यहाँ निर्वाचित और मनोनीत दोनों सदस्य हैं। अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा इसका चुनाव होता है और ये चुनाव गुप्त होता है। पद इनका 5 वर्ष तक रहता है कार्यकाल। अब देखते हैं राष्ट्रपति की पद रिक्ति। राष्ट्रपति की पद रिक्ति कैसे होगी उपराष्ट्रपति की? तो मृत्यु से हो सकती है, स्वेच्छा से त्यागपत्र देने से हो सकती है और साथ ही राज्यसभा के तत्कालिक समस्त सदस्यों के बहुमत द्वारा पारित संकल्प के द्वारा इनको हटाया जा सकता है, जिस पर लोकसभा सहमत हो। ठीक है, ध्यान रखिएगा इनमें महाभियोग जैसी कोई प्रक्रिया नहीं है इसके लिए, क्योंकि पद की इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। आगे देख लेते हैं भारत के उपराष्ट्रपति और उनका कार्यकाल। सबसे पहले सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी उन्नीस सौ बावन से बासठ, जाकिर हुसैन उन्नीस सौ बासठ से सड़सठ, फिर वीवी गिरी उन्नीस सौ सड़सठ से उनहत्तर, गोपाल स्वरूप पाठक उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर। देखिए इसको आप पढ़ रहे हैं, इसके साथ टैली करते रहिएगा कि कौन से ऐसे ऐसे लोग हैं जो यहाँ भी थे और राष्ट्रपति में भी थे, पूछता है कई बार। गोपाल स्वरूप पाठक। आगे देखते हैं बी डी जत्ती उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी, एम हिदायतुल्ला न्यायमूर्ति हैं, ये उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ चौरासी, याद रखिए कार्यवाहक न्यायाधीश भी थे ये, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में रहे हैं ये। आर वेंकटरमण उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ सतासी, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा ये भी थे उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ बानवे, इन सबको याद रखिएगा। के आर नारायण उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे, राधाकृष्ण उन्नीस सौ सत्तानवे से, सॉरी कृष्णकांत उन्नीस सौ सत्तानवे से दो हज़ार दो, भैरव सिंह शेखावत 2002 से 2007, मोहम्मद हामिद अंसारी 2007 से 2017, एम वेंकैया नायडू 2017 से अब तक।
आगे देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य, उपराष्ट्रपति को शपथ दिलाता है राष्ट्रपति या राष्ट्रपति द्वारा इस कृत्य के लिए नियुक्त व्यक्ति। भारत के उपराष्ट्रपति का पद बनाया गया अमेरिका के उपराष्ट्रपति की तर्ज पर। ध्यान रखिएगा, भारत के उपराष्ट्रपति का पद कहां से लिया गया? अमेरिका से। आधिकारिक क्रम में उपराष्ट्रपति का पद राष्ट्रपति के बाद आता है और भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा, ऐसा प्रावधान अनुच्छेद अनु तिरसठ में किया गया। अनुच्छेद तिरसठ। भारत के उपराष्ट्रपति को वेतन दिया जाता है राज्यसभा के सभापति हेतु, न कि राष्ट्रपति के रूप, उपराष्ट्रपति के रूप में। राज्यसभा का पदेन सभापति होता है भारत का उपराष्ट्रपति। राष्ट्रपति की पद रिक्ति के दौरान उसके कृत्यों के निर्वहन का अधिकार उपराष्ट्रपति को होता है। आगे देखते हैं प्रधानमंत्री, केंद्रीय मंत्रिपरिषद में। तो इसमें प्रधानमंत्री, केंद्रीय मंत्रिपरिषद में कौन-कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होते हैं, कैबिनेट मंत्री होते हैं, राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभाव, राज्य मंत्री और उपमंत्री सम्मिलित होते हैं। आगे देखते हैं अब केंद्रीय मंत्री परिषद। इसमें हाँ चलिए एक सेकंड, चलिए तो केंद्रीय मंत्रिपरिषद में नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। प्रमुख बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री करता है और इसका आकार जो होता है लोकसभा की कुल सदस्य संख्या का पंद्रह प्रतिशत होता है। और केंद्रीय केंद्र में मंत्रालयों की संख्या पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को अठारह थी और वर्तमान में इक्यावन मंत्रालय हैं। कार्य क्या है? राष्ट्रपति को सहायता एवं सलाह देना। सामूहिक उत्तरदायित्व, ये लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व होते हैं। आगे देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। प्रधानमंत्री एवं अन्य मंत्रियों को शपथ दिलाता है राष्ट्रपति। केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री करता है। कोई भी मंत्री संसद का सदस्य बने बिना मंत्री कब तक रह सकता है? छह माह तक रह सकता है। और संविधान के मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग कहाँ किया गया है? तो संविधान में मंत्रिमंडल का प्रयोग मात्र एक जगह किया गया है, वो भी अनुच्छेद तीन सौ बावन आपातकाल में किया गया है। अनुच्छेद तीन सौ बावन के खंड तीन में किया गया। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, edushala में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हम लोग घटना चक्र फ्लो चार्ट नोट्स की सीरीज में POLITY का डिस्कशन कर रहे थे, जिसका ये दूसरी क्लास है और अंतिम क्लास है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हम लोग केंद्रीय मंत्रिपरिषद से संबंधित अनुच्छेद से स्टार्ट करते हैं। इससे पहले का कंप्लीट किया जा चुका है। अनुच्छेद चौहत्तर ए, इसमें राष्ट्र कहा गया है कि राष्ट्रपति की सहायता हेतु एवं सलाह हेतु एक मंत्रिपरिषद होगी और जिसका प्रमुख जो है वो प्रधानमंत्री होगा। अनुच्छेद चौहत्तर दो कहता है कि राष्ट्रपति को मंत्रिपरिषद द्वारा दी गई सलाह की जांच किसी न्यायालय द्वारा नहीं कराई जा सकती। अनुच्छेद पचहत्तर एक कहता है प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री की सलाह पर की जाएगी। अनुच्छेद पचहत्तर एक क कहता है मंत्रिपरिषद का आकार लोकसभा की कुल सदस्य संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगा। और अनुच्छेद पचहत्तर दो कहता है कि मंत्रिपरिषद या राष्ट्रीय सॉरी मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे। अनुच्छेद पचहत्तर तीन कहता है मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। अनुच्छेद पचहत्तर चार कहता है मंत्रियों को शपथ राष्ट्रपति दिलाएंगे। अनुच्छेद अठहत्तर कहता है राष्ट्रपति को जानकारी देने आदि के संबंध में प्रधानमंत्री के कर्तव्य का उल्लेख है। मतलब अनुच्छेद अठहत्तर में राष्ट्रपति को जानकारी देने संबंधी प्रधानमंत्री के कर्तव्यों का वर्णन किया गया है। आगे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। प्रधानमंत्री अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को सौंपता है और प्रधानमंत्री सहित कैबिनेट स्तर के मंत्री परिषद को कैबिनेट या मंत्रिमंडल कहते हैं। भारत सरकार की समस्त कार्यपालक कार्यवाही या किसके नाम से की जाती है? तो राष्ट्रपति के नाम से की जाती है। वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R का अध्यक्ष कौन होता है? तो ये प्रधानमंत्री होता है। सिविल सर्विसेज बोर्ड का प्रधान अध्यक्ष कौन होता है? तो कैबिनेट सचिव होता है। आगे देखते हैं, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है और मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा में न्यूनतम सदस्यों की संख्या पचास होनी चाहिए। स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री बी आर अंबेडकर थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री आर के हंसमुख चेट्टी थे। अविश्वास प्रस्ताव पेश किया जाता है केवल लोकसभा में। भारत से संबंधित आधिकारिक दस्तावेज श्वेत पत्र कहलाता है। भारतीय संविधान में अनुच्छेद चौहत्तर एक का जोड़ा गया इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 में। राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह मानना बाध्यकारी कर दिया गया, ये बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत किया गया था। राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह मानने के लिए बाध्य। राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह को पुनर्विचार, राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह को पुनर्विचार के लिए एक बार भेजने की शक्ति चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर में दी गई। अब पद और उनकी वरीयता क्रम देख लेते हैं। तो देखते हैं राष्ट्रपति का पद सबसे पहले, फिर उपराष्ट्रपति, फिर प्रधानमंत्री, फिर राज्य के राज्यपाल, भूतपूर्व राष्ट्रपति और भारत के मुख्य न्यायाधीश, इसके बाद लोकसभा अध्यक्ष का, और उनके बाद ये क्रम है टोटल केंद्र के कैबिनेट मंत्री, ये लोकसभा अध्यक्ष से नीचे होते हैं। राज्यसभा और लोकसभा में विपक्ष के नेता, नीति आयोग के उपाध्यक्ष, भूतपूर्व प्रधानमंत्री और राज्य के मुख्यमंत्री। आगे देखते हैं भारत के रत्न से सम्मानित व्यक्ति, भारत स्थित विदेशियों के असाधारण तथा पूर्णाधिकार राजदूत तथा राष्ट्रमंडल देशों के उच्चायुक्त, राज्यों के राज्यपाल, राज्यों के मुख्यमंत्री, ये राज्यों के राज्यपाल राज्य से बाहर उनकी स्थिति की चर्चा कर रहा है, बता रहा है उसका क्रम, और राज्य के मुख्यमंत्री ये जो राज्य से बाहर इनकी क्या स्थिति होती है उसकी वर्णन है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, देखिए पदानुक्रम में इनका नौवां स्थान आता है।
आगे देखते हैं, संघ लोक संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष, फिर नियंत्रक महालेखा परीक्षक, उसके बाद मुख्य निर्वाचन आयोग, फिर राज्यसभा के सभा उपसभापति, लोकसभा के अध्यक्ष। अच्छा देखिए, लोकसभा के अध्यक्ष, सॉरी उपाध्यक्ष और राज्यसभा के उपसभापति भी, और नीति आयोग के सदस्य, राज्यों के उप मुख्यमंत्री और केंद्र के राज्य मंत्री, ये लगभग समान स्थिति में हैं। आगे देखते हैं, ग्यारहवें नंबर पे आएंगे भारत के महान्यायवादी, इन्हीं के साथ कैबिनेट सचिव और उपराज्यपाल, ये लगभग समान स्थिति में है। जनरल अथवा उनके समान रैंक वाले अध्यक्ष, सेनाध्यक्ष। अब देखते हैं, कुछ नोट दिया हुआ है। वरीयता अनुक्रम केंद्र एवं राज्य सरकारों के विभिन्न पदाधिकारियों के पदक्रम से संबंधित है। इसका प्रयोग राजनीतिक समारोहों के अवसर पर किया जाता है। 26 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी को वरीयता अनुक्रम से संबंधित अधिसूचना जारी की गई थी। भारत का कैबिनेट मंत्री भारत का सर्वोच्च शासकीय अधिकारी होता है। आगे देख लेते हैं संसद, थोड़ा ब्लर है लेकिन काम चला लीजिए। संसद है, इसके अंग देख लेते हैं तो इसके तीन अंग हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। और राज्यसभा का यह उच्च सदन है, लोकसभा निम्न सदन है। और राज्यसभा का उल्लेख अनुच्छेद 80 में है और लोकसभा का की चर्चा अनुच्छेद इक्यासी में है। संवैधानिक प्रावधान देखते हैं संसद का, ये भाग पांच में अनुच्छेद उन्यासी से 122 तक है। कार्य क्या है? तो केंद्रीय स्तर पर विधि निर्माण करना। आगे देख लेते हैं प्रथम बैठक लोकसभा के बारे में। तो लोकसभा की प्रथम बैठक 13 मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी। इसके प्रथम अध्यक्ष जीवी मावलंकर, जिसको हम गणेश वासुदेव मावलंकर भी कहते हैं। प्रथम महिला अध्यक्ष मीरा कुमार थी और सदस्य बनने की न्यूनतम आयु 25 वर्ष होती है। लोकसभा अध्यक्ष स्थगनकर्ता होते हैं और साथ ही संसद का सत्र आहूत करना, सत्रावसान करना या विघटन करने का कार्य ये राष्ट्रपति का होता है। आगे देखते हैं लोकसभा की सीटों की संख्या। तो टोटल 550 सीटें, मतलब अधिकतम 550 सीटें हो सकती हैं, जिसमें से 530 सीटें राज्यों से और 20 सीटें संघ लोक से, संघ, संघ राज्य क्षेत्र से आएंगी, यूटीज से आएंगी। तो इसमें ध्यान रखिएगा, ये पूछ सकता है कि यूटीज के लिए कितनी सीटें हैं, तो 20 सीटें हैं अधिकतम। और वर्तमान स्थिति क्या है इसकी, तो कुल पाँच सीटें अभी वर्तमान में हैं और जिसमें राज्यों से 524 सदस्य चुन के आते हैं और संघ राज्य क्षेत्रों यूटीज से 19 सदस्य चुन के आते हैं। यदि राष्ट्रपति की राय में लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधि को पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है तो वह लोकसभा में उस समुदाय से दो सदस्यों की नियुक्ति कर सकता है। इस प्रावधान को 104वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा 25 फरवरी 2020 को समाप्त कर दिया गया।
तो जो एससी, एसटी और आंग्ल भारतीय समुदाय से जो लोग आते थे उनमें से अब आंग्ल भारतीय समुदाय इस आधार पे नहीं आ सकते कि उनका प्रतिनिधित्व संसद में कम है। ये 104वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 में समाप्त कर दिया गया। लोकसभा अध्यक्ष देख लेते हैं, तो वैसे सारे अध्यक्ष इंपॉर्टेंट नहीं है, आप देखना चाहें तो देख लें। हम यहाँ पे पहले, दूसरे और लास्ट के कर लेंगे। जीवी मावलंकर ये पहले लोकसभा अध्यक्ष हैं और ये पंद्रह, इनका कार्यकाल देख लें तो 15 मई उन्नीस सौ बावन से 27 फरवरी 1956 तक रहा। फिर दूसरे देख लें तो एम अनंत सैनम आयंगर थे और ये 8 मार्च 1956 से 16 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ तक रहे। आगे देख लेते हैं, इनको आप देखना चाहें तो स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट, सारे सब इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। यहाँ पे आप मीरा कुमार को देख लीजिए, क्योंकि ये प्रथम महिला है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है इनका कार्यकाल। 4 जून 2009 से 4 जून 2014 तक इनका कार्यकाल रहा। सुमित्रा महाजन को देख लीजिए, ये 6 जून 2014 से सात सत्रह जून 2019 तक रही। वर्तमान में ओम बिरला जी हैं जो कि 19 जून 2019 से अब तक अध्यक्ष हैं। आगे देख लेते हैं, केंद्र सरकार का विधायी अंग संसद है। लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन 1971 की जनगणना के आधार पर किया जाता है। लोकसभा का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है और यह प्रथम अधिवेशन की लिए नियत तारीख से काउंट होता है। प्रथम अधिवेशन के लिए नियत तारीख से ये काउंट होता है 5 वर्ष। आपातकाल में संसद की एक अवधि बढ़ाई जा सकती है, एक बार में एक वर्ष के लिए। तो आपातकाल में जो संसद की अवधि बढ़ाते हैं वो एक साल में, सॉरी, एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ा सकते हैं। लोकसभा के एक सत्र को अंतिम बैठक और आगामी सत्र की बैठक के बीच में कितनी अंतर होना चाहिए? तो 6 माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए, मतलब 6 माह से कम का अंतर चलेगा, 6 माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए दो बैठकों के बीच में। लोकसभा एवं राज्यसभा में कोरम, जिसे हम गणपूर्ति भी कहते हैं, वो कितनी होती है? तो कुल सदस्य संख्या का एक बटे दसवां भाग जो होता है वो कोरम कहलाता है। लोकसभा अध्यक्ष अपने निर्णायक मत का प्रयोग करते हैं केवल टाई की स्थिति में। मत के बराबर होने की स्थिति में लोकसभा अध्यक्ष निर्णायक मत का प्रयोग कर सकते हैं। आम चुनाव के बाद नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ प्रोटेम स्पीकर दिलाते हैं। प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? तो ये लोकसभा के संदर्भ में राष्ट्रपति और विधानसभा के संदर्भ में राज्यपाल करते हैं। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे सौंपते हैं? तो ये लोकसभा उपाध्यक्ष को सौंपते हैं। लोकसभा अध्यक्ष को हटाया जा सकता है लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा। लोकसभा का प्रथम चुनाव कब हुआ? लोकसभा का प्रथम चुनाव हुआ था चार सौ नवासी सीटों के लिए। वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला है।
लोकसभा को कार्यकाल पूरा होने से पहले भंग किया जा सकता है राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पे। आगे देखते हैं, वर्तमान में लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के लिए चुनाव व्यय की अधिकतम आयु सीमा बड़े राज्यों के लिए 77 लाख और छोटे राज्यों के लिए 59.4 लाख निर्धारित है। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष या स्पीकर जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, तो ये पहले ही लोकसभा अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर, जिसको हम गणेश वासुदेव मावलंकर भी कहते हैं। लोकसभा सचिवालय प्रत्यक्ष रूप से कार्य करता है, तो ये लोकसभा अध्यक्ष के अंतर्गत कार्य करता है। ध्यान रखिएगा, लोकसभा सचिवालय डायरेक्ट रूप से लोकसभा अध्यक्ष के अंतर्गत कार्य करता है। अब हम राज्यसभा के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। तो राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति होते हैं। और इनकी सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष होती है और इसका कार्यकाल 6 वर्ष होता है। और कुल सीटें इसमें 250 हैं और वर्तमान में राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्रों से 238 सीटें और राष्ट्रपति द्वारा 12 सीटें, मतलब राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों से 238 लोगों का चयन किया जाता है, जो है चुनाव के माध्यम से आते हैं, चुन के आते हैं, और राष्ट्रपति द्वारा बाकी के 12 सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। और जो ये मनोनयन होता है वो चार क्षेत्रों में के आधार पर होता है। वो चार क्षेत्र कौन-कौन से हैं? तो साहित्य, विज्ञान, साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा के क्षेत्र में। आगे देखते हैं निर्वाचन क्या है। तो निर्वाचन राज्यसभा का प्रत्यक्ष विधि से होता है। तो अप्रत्यक्ष विधि में कई विधियां होती हैं, तो उस अप्रत्यक्ष विधि में एक विधि है जिसको हम बोलते हैं प्रतिनिधित्व पद्धति, मतलब एकल संकर-, संकरण, संक्रमणीय मत प्रणाली, एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के माध्यम से होता है, गुप्त मतदान के माध्यम से। आगे देख लेते हैं लोकसभा, राज्यसभा एवं विधेयक। विधेयक के प्रकार देखते हैं तो चार प्रकार के विधेयक साधारणतः होते हैं। कौन-कौन से? एक तो है साधारण विधेयक, दूसरा है वित्त धन विधेयक, और तीसरा है वित्त विधेयक, और चौथा है विशेष विधेयक। अब हम देख लेते हैं वित्त विधेयक भी दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? एक तो होता है वित्त विधेयक वन और एक होता है वित्त विधेयक दो। दूसरा देखते हैं संविधान संशोधन विशेष अधि विधेयक में कौन-कौन से हैं? तो विशेष विधेयक में संविधान संशोधन विधेयक होते हैं और ये दो तरह के होते हैं। एक तो ऐसे होते हैं जो कि संघीय प्रकृति के होते हैं, मतलब ऐसे संशोधन जिससे संघीय व्यवस्था में परिवर्तन होने की, की जो है गुंजाइश हो, तो उसे हम संघीय फेडरल कहते हैं। उसमें राज्यों की सहमति बहुत ही आवश्यक होती है। एक होता है वो नॉन फेडरल, मतलब गैर संघीय प्रकृति के होते हैं। आगे देख लेते हैं लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। अनुच्छेद तिरानवे के अनुसार लोकसभा अपने सदस्य में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का चुनाव करती है। ध्यान रखिएगा, अनुच्छेद तिरानवे, आर्टिकल 93, ये क्या कहता है? ये कहता है कि लोकसभा अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का चुनाव करेगी और लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष लोकसभा शपथ के रूप में शपथ लेते हैं, न कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के रूप में। फिर से सुन लीजिए, लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष जो हैं वो लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ लेते हैं, न कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के रूप में। आगे देख लेते हैं, अध्यक्ष उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष अध्यक्ष को अपना त्यागपत्र देता है। लोकसभा के तत्कालिक समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा इसके पद से हटाया जा सकता है इसको, हालाँकि चौदह दिन पूर्व इसकी सूचना देना आवश्यक। और लोकसभा एक अस्थायी सदन है और जिसे कभी भी प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा भंग किया जा सकता है। लोकसभा का कार्यकाल सामान्यतः पांच वर्ष का होता है और एक सेकेंड, सामान्यतः इसका कार्यकाल पांच वर्ष का होता है और आपातकाल के समय संसद विधि द्वारा लोकसभा के कार्यकाल में वृद्धि कर सकती है, जो कि एक बार में एक वर्ष से अधिक नहीं हो सकती। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं और लोकसभा में कोरम या गणपूर्ति कुल सदस्यों की वन बाई टेन या पचपन सदस्य होती है, फिफ्टी फाइव मेंबर्स। और देखते हैं आर्टिकल 108, संविधान का अनुच्छेद 108, ये कहता है कि दोनों सदियों सदनों के संयुक्त अधिवेशन किया जा सकता है। तो संसद में संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 108 में वर्णित है। लोकसभा अध्यक्ष दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है और ऐसा उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 118(4 में है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करता है। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष का सॉरी प्रथम लोकसभा का कार्यकाल 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन से 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक रहा था, जबकि लोकसभा का प्रथम अधिवेशन 13 मई उन्नीस सौ बावन को शुरू हुआ था। आगे देखते हैं संसदीय समितियां, गठनकर्ता, नाम निर्देशित करता और प्रतिवेदन करता, ये सब अध्यक्ष या सभापति करते हैं सब काम, ये सारे काम अध्यक्ष या सभापति करते हैं। अब देखते हैं सूचना का अधिकार 2005, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005, ये 11 मई 2005 को लोकसभा द्वारा पारित किया गया और 12 मई 2005 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया और सबसे इंपॉर्टेंट डेट 12 अक्टूबर 2005 है, जिस तिथि को ये लागू हो गया। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 12 अक्टूबर 2005 से लागू है। संबंधित वाद देखते हैं, ये नमित शर्मा बनाम भारत संघ संबंधित हैं। इससे नमित शर्मा बनाम भारत संघवाद सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 से संबंधित है। स्वरूप क्या है इसका? तो यह एक विधिक अधिकार है। अब देखते हैं स्थायी समितियां, समितियां, समितियों के प्रकार देखते हैं। तो इसमें एक है स्थायी समिति। तो स्थायी समिति में देखते हैं कौन, इसकी प्रकृति क्या होती है, ये स्थायी होता है, गठन इसका प्रत्येक वर्ष किया जाता है और कार्यकाल एक वर्ष का होता है। अगली है तदर्थ समिति। तो तदर्थ समिति देख लेते हैं, इसकी भी प्रकृति अस्थायी हो, इसकी प्रकृति अस्थायी होती है, गठन इसका विशेष उद्देश्य किया जाता है और कार्यकाल इसका उद्देश्य के पूर्ण होने तक रहता है, तदर्थ समिति। अब अगला देखते हैं संसद की वित्तीय समितियां। तो वित्तीय समितियां, इसका उद्देश्य क्या होता है? उद्देश्य होता है सार्वजनिक व्यय पर संसदीय नियंत्रण। और समितियां दो प्रकार की होती हैं, एक तो एकल समिति होती है और एक संयुक्त समिति होती है। एकल समिति में प्राकलन समिति, जिसकी सदस्य संख्या तीन होती है और इसमें केवल लोकसभा के सदस्य होते हैं प्राकलन समिति में। अब दूसरी देखते हैं संयुक्त समिति। संयुक्त समिति में लोक लेखा समिति और सरकारी उपक्रम समिति मुख्य है। अब इसमें देखेंगे लोक लेखा समिति में तो इसमें 22 सदस्य होते हैं और लोकसभा से 15 और राज्यसभा से 7 सदस्य चुन के आते हैं। आगे देखते हैं सरकारी उपक्रम समिति, इसमें 22 सदस्य होते हैं और इसमें भी 15 लोकसभा और 7 राज्यसभा से चुन के आते हैं। आगे देखते हैं स्थायी संसदीय समितियों के प्रकार। तो ये किस कौन कौन सी होती हैं? इसमें होती हैं वित्तीय समितियां, विभागीय स्थायी समितियां, जांच समितियां, निरीक्षण एवं नियंत्रण के लिए गठित समितियां, सदन समिति एवं सेवा समिति और सदन के दैनिक कार्यों से संबंधित समितियां। आगे देखते हैं संयुक्त बैठक। तो संयुक्त बैठक का प्रावधान अनुच्छेद 108 में वर्णित है और राष्ट्रपति द्वारा ये आहूत किया जाता है और अध्यक्षता इसकी लोकसभा अध्यक्ष करता है। और अब तक यह तीन बार बुलाई गई हैं। कब कब? 1961 में यह दहेज विरोधी जो है निरोधक विधेयक पर और 1978 में बैंकिंग सेवा आयोग विधेयक के निरसन पर और फिर 2002 में इसको पोटा पर बुलाई गई थी। आगे देखते हैं संबंधित विधेयक। तो इस संयुक्त समिति सॉरी संयुक्त बैठक का प्रावधान केवल साधारण विधेयक और वित्त विधेयक के मामले में किया जा सकता है। आगे देखते हैं अनुच्छेद एक, ये तो हो गया।
आगे देखते हैं धन विधेयक। तो धन विधेयक देखते हैं अनुच्छेद 109 और 10 इस के अंतर्गत यह आता है। लोकसभा में पुनः स्थापित होता है ये धन विधेयक, लोकसभा में ही पुनः स्थापित होता है। निर्धारण लोकसभा अध्यक्ष द्वारा किया जाता है कि यह धन विधेयक है या नहीं है। राज्यसभा रोक सकती है अधिक से अधिक चौदह दिन के लिए, बस उससे ज्यादा नहीं। अब देखते हैं लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति लोकसभा अध्यक्ष द्वारा की जाती है और सामान्यतः लोक लेखा समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है लोकसभा से विपक्ष के किसी सदस्य को। लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट सौंपती है लोकसभा अध्यक्ष को। भारत सरकार ने वन संरक्षण अधिनियम वर्ष 1980 में पारित किया। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में मनोनीत चौदह सॉरी बारह व्यक्ति होते हैं और प्रथम अभिनेत्री जो राज्यसभा में नामांकित हुई थी वो थी नरगिस। हैं संसद, इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद उन्यासी से 122 तक है और ये संविधान के भाग पांच और अध्याय दो में वर्णित है। अनुच्छेद उन्यासी क्या कहता है? ये कहता है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनेगी, जिसके नाम राज्यसभा और लोकसभा होंगे। लोकसभा अधिकतम संख्या 550 हो सकती है और गठन राज्यसभा में राज्यों में अधिकतम 530 और 20 सदस्य संघ शासित क्षेत्रों से होंगे। अनुच्छेद तिरानवे ये लोकसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष के चुनाव की चर्चा करता है और साथ ही लोकसभा के सदस्यों से ही इसका चुनाव होगा, ये अनुच्छेद चौरानवे बताता है। अनुच्छेद अध्यक्ष अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को तथा उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र अध्यक्ष को देगा। बहुमत से पारित संकल्प द्वारा अध्यक्ष को हटाया जा सकता है और साथ ही लोकसभा सचिवालय लोकसभा अध्यक्ष के अंतर्गत कार्य करता है। आगे देखते हैं सीटों का आवंटन। ये राज्यवार सीटों का आवंटन 1971 की जनगणना पर आधारित है और चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 के अनुसार यह निर्धारण 2026 तक यथावत रहेगा। और राज्यों की संख्या, एक सेकेंड, राज्यों की जनसंख्या के आधार पर सीटों का आवंटन किया जाता है इसका। आगे देखते हैं अधिकतम सदस्य संख्या 250 है और नवनिर्वाचित लोकसभा का सबसे वरिष्ठ सदस्य या प्रोटेम स्पीकर का कार्य आम चुनाव के बाद नवनिर्वाचित सदस्य को शपथ दिलाना। तो ध्यान रखिएगा प्रोटेम स्पीकर कौन होता है, तो नवनिर्वाचित लोकसभा का सबसे वरिष्ठ सदस्य जो होता है उसको प्रोटेम स्पीकर चुना जाता है। और कार्य उसका क्या होता है, आम चुनाव के बाद नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाना। अनुच्छेद सौ तीन, सौ तीन क्या कहता है, ये कहता है कि लोकसभा का कोरम गणपूर्ति एक बटे दस होगा।
लोकसभा का प्रथम अधिवेशन 13 मई उन्नीस सौ बावन, 13 मई उन्नीस सौ बावन याद रखिएगा। वासुदेव गणेश वासुदेव मावलंकर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष, मीरा कुमार प्रथम महिला अध्यक्ष और सर्वाधिक प्रतिनिधि उत्तर प्रदेश से 80 हैं। कितने हैं सर्वाधिक प्रतिनिधि? उत्तर प्रदेश से हैं और वो भी 80 हैं। अवधि देख लेते हैं तो प्रथम अधिवेशन के लिए नियत तारीख से पांच वर्ष तक, ध्यान रखिएगा प्रथम अधिवेशन जिस दिन होता है या जिस तारीख से प्रथम अधिवेशन होता है उससे पांच वर्ष तक इसकी अवधि होती है। और राष्ट्रपति को समय से पहले विघटित करने का अधिकार है, ठीक है, राष्ट्रपति इसे समय से पहले भी विघटित कर सकता है। आपातकाल के बारे में देख लेते हैं तो आपातकाल में एक बार में एक वर्ष तक इसकी बढ़ोतरी की जा सकती है। संसद सॉरी सदस्य बनने की अर्हता कम से कम 25 वर्ष होती है। आगे देखते हैं राज्यसभा से संबंधित कुछ तथ्य, तो इसमें देखते हैं अनुच्छेद 80 में इस इसका, इसका प्रावधान वर्णित है। और देखते हैं अनुच्छेद 80 में राज्यों एवं संघ राज्य क्षेत्रों के अधिकतम 238 निर्वाचित अप्रत्यक्ष रूप से सदस्य होते हैं और राष्ट्रपति द्वारा 12 सदस्यों का मनोनयन किया जाता है। निर्वाचन देख ले तो निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा होता है। राष्ट्रपति द्वारा नामांकित 12 सदस्य ये साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा में विशेष ज्ञान एवं व्यवहारिक अनुभव वाले व्यक्ति होते हैं। स्थायी सदन है ये और इसका कभी विघटन नहीं हो सकता। एक बटे तीन सदस्य प्रत्येक दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं। सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का होता है और सदस्य हेतु न्यूनतम आयु तीस वर्ष निर्धारित की गई है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है और उपसभापति अपना त्याग पत्र सभापति को सौंपता है। उपसभापति बहुमत से पारित संकल्प द्वारा हटाया जा सकता है। अन्य तथ्य देखते हैं, अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन राज्यसभा की एकांत शक्ति है। अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन ये राज्यसभा की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत आता है। और संविधान की चौथी अनुसूची में राज्यसभा के लिए राज्यों एवं संघ राज्य क्षेत्रों के सीटों के आवंटन का प्रावधान है। अनुच्छेद दो सौ बावन दो या दो से अधिक राज्यों के विधानमंडलों द्वारा प्रस्ताव, प्रस्ताव पारित कर संसद से राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने का अनुरोध कर सकता है। अनुच्छेद दो सौ बावन। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष होता है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करता है। सदन के दोनों सदस्यों की संयुक्त बैठक लोकसभा अध्यक्ष करता है। राज्यसभा का गठन तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया था। राज्यसभा की प्रथम बैठक तेरह मई उन्नीस सौ बावन को ही थी और अवशिष्ट शक्तियां संसद के पास रहती हैं। धन विधेयक पुनर्स्थापित किया जा सकता है लोकसभा में।
संसद के सदस्यों के विशेषाधिकारों तथा उन्मुक्तियों को अनुच्छेद 105 में वर्णित किया गया है। संसद विधानसभा के किसी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है जब वह बिना किसी सदन को सूचित किए अनुपस्थित रहता है लगातार 60 दिनों तक। संसद या विधानसभा का कोई सदस्य अगर बिना सूचित किए लगातार 60 दिनों तक अनुपस्थित रहता है तब वह बिना तब वह उसकी सदस्यता को समाप्त समझा जाता है। भारत के संचित निधि से धन निकालने के लिए पारित विधेयक विनियोग विधेयक कहलाता है। अब देखते हैं सर्वोच्च न्यायालय। इसका वर्णन अनुच्छेद 124 से अनुच्छेद 147 तक है। संवैधानिक प्रावधान है और न्यायाधीशों की कुल संख्या प्रारंभ में 8 थी मुख्य न्यायाधीश समेत, और वर्तमान में 34 है मुख्य न्यायाधीशों के समेत। उद्घाटन की तिथि क्या थी? अट्ठाईस जनवरी 1950, 28 जनवरी 1950। और गठन की तिथि 26 जनवरी 1950। ये गठन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। 26 जनवरी 1950 को सर्वोच्च न्यायालय का गठन किया गया था। आगे देख लेते हैं। अब है खाद्य मिलावट निवारण अधिनियम उन्नीस सौ चौवन कब से लागू है? तो खाद्य निवारण मिलावट अधिनियम 1 जून 1955 से लागू है। घरेलू हिंसा में महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 लागू हुआ तो 26 अक्टूबर 2006 से लागू हुआ। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार अधिनियम उन्नीस सौ नवासी लागू हुआ 30 जनवरी 1990 को। फिर से सुन लीजिए, अनुसूचित जाति और जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी कब लागू हुआ? तो 3 जनवरी 1990 से लागू हुआ। अब देख लेते हैं सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद की योग्यता। तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के पद की योग्यता, वो भारत का नागरिक हो, किसी उच्च न्यायालय का कम से कम 5 वर्ष तक न्यायाधीश रहा हो, या फिर उच्च न्यायालय या विभिन्न न्यायालयों में मिलाकर 10 वर्षों तक अधिवक्ता रहा हो। राष्ट्रपति की राय में वह कानून क्या ज्ञाता हो। आगे देखते हैं, नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा कोलेजियम की सिफारिश पर की जाती है। शपथ दिलाता है राष्ट्रपति और सर्वोच्च न्यायालय, हाँ, पद त्याग देता है ये राष्ट्रपति को संबोधित करके अपना पद त्याग देता है। सेवानिवृत्ति की आयु 65 वर्ष है, तो त्याग पत्र अपना ये राष्ट्रपति को देता है। आगे देखते हैं, तो चलिए अब देख लेते हैं सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित महत्वपूर्ण अनुच्छेद। तो अनुच्छेद 124 कहता है कि उच्चतम न्यायालय की गठन किया जाएगा। अनुच्छेद 125 कहता है कि न्यायाधीशों का वेतन इत्यादि। देखिए फिर से देख लीजिए, अनुच्छेद 124 में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन का प्रावधान है। अनुच्छेद 125 में न्यायाधीशों के वेतन से संबंधित प्रावधान है। 126 कहता है कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति का आधार क्या होगा, ये 126 बताता है। 127 तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति के बारे में बताता है। 128 उच्चतम न्यायालय में सेवानिवृत्ति न्यायाधीशों की उपस्थिति। 128 क्या कहता है? उच्चतम न्यायालय में सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की उपस्थिति संबंधित उपबंध। अनुच्छेद एक सौ उनतीस में अभिलेख न्यायालय के रूप में उच्च न्यायालय, ध्यान रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अभिलेख न्यायालय के रूप में उच्चतम न्यायालय, ये आर्टिकल एक सौ उनतीस के तहत। 131 क्या कहता है? 131 उच्चतम न्यायालय के मूल क्षेत्राधिकार का वर्णन करता है। अनुच्छेद 132 से 136 तक ये सर्वोच्च न्यायालय का अपीली क्षेत्राधिकार है। 132 से 136 ये सर्वोच्च न्यायालय का अपीली क्षेत्राधिकार के वर्णन करता है। अनुच्छेद 141, 141 कहता है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित विधि भारत के सभी न्यायालयों पर आबद्ध कर है। अनुच्छेद 141। 142 क्या कहता है? तो उच्चतम न्यायालय के की उच्चतम न्यायालयों की डिक्रियों, आदेशों व फिर से देख लीजिए अनुच्छेद 142, उच्चतम न्यायालय की डिक्रियों और आदेशों का प्रवर्तन एवं प्रगटीकरण आदि के बारे में यह आदेश देता है। आगे देखते हैं अनुच्छेद 143, ये राष्ट्रपति की उच्चतम न्यायालय से सलाह की शक्ति का वर्णन है। अनुच्छेद एक सौ तिरालीस, वन फोर थ्री, याद रखिएगा 143, राष्ट्रपति सलाह लेता है उच्चतम न्यायालय से, ये बहुत बार पूछा जाता है। One four three, one four three. चलिए अब देखते हैं कुछ सर्वोच्च या उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों का हटाया जाना। आधार क्या होगा सर्वोच्च या उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने का? कदाचार या असमर्थता। किस अनुच्छेद के? अनुच्छेद 104 से, सॉरी, अनुच्छेद 124 4 और अनुच्छेद 124 5 के अंतर्गत। प्रक्रिया ये संसद के प्रत्येक, प्रत्येक सदन में प्रारंभ की जा सकती है अपनी कुल सदस्य संख्या के बहुमत द्वारा। ठीक है, उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत से ये प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। कितने? दो तिहाई बहुमत से। अब देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत प्रतिपादित किया केशवानंद भारती वाद 1973 में। भारतीय संविधान का रक्षक एवं अभिभावक, अभिभावक सर्वोच्च न्यायालय को कहा जाता है और संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को है। भारतीय संविधान के न्यायिक पुनरावलोकन का आधार विधि की, विधि का शासन है। उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या की में वृद्धि करने की शक्ति निहित है संसद में। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन का निर्धारण किया जा सकता है संसद द्वारा अनुच्छेद 125 के तहत। किसके द्वारा? संसद द्वारा अनुच्छेद 125 के तहत। सेवानिवृत्ति होने के पश्चात, एक सेकेंड, सेवानिवृत्ति होने के पश्चात सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश वकालत कर सकते हैं, किसी में भी वकालत में नहीं कर सकते। ध्यान रखिएगा, सेवानिवृत्ति के बाद सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश वकालत नहीं कर सकते किसी भी न्यायालय में। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति और सर्वोच्च न्यायालय के कोलेजियम के प्रमुख न्यायाधीशों के अतिरिक्त अन्य वरिष्ठ न्यायाधीश होते हैं चार। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय के कोलेजियम में मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त अन्य वरिष्ठ न्यायाधीश होते हैं चार। अगला देखते हैं, केंद्र और राज्यों के बीच केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत की उच्चतम न्यायालय की शक्ति उसके मूल अधिकारिता के अंतर्गत आती है। उच्चतम न्यायालय की अब तक की सबसे बड़ी पीठ तेरह न्यायाधीशों के द्वारा गठित की गई केशवानंद भारती वाद में। इसमें तेरह न्यायाधीशों ने इस वाद को सुना था। वह अनुच्छेद जिसके अंतर्गत सर्वोच्च या उच्चतम न्यायालय में सुधारात्मक याचिका दाखिल की जा सकती है, वह अनुच्छेद 142। अनुच्छेद 142 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय में सुधारात्मक याचिका पिटीशन दाखिल की जा सकती है। उच्चतम न्यायालय से विधि के प्रश्न पर राय लेने का अधिकार राष्ट्रपति को है और उच्च न्यायालय ने राष्ट्र न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम व्यवस्था को अपनाया वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में। जनहित याचिका की माता के नाम से कौन पुकारा जाता है? तो पुष्पा कपिला हिंगोरानी को। पुष्पा कपिला हिंगोरानी। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों की कार्यवाहियां अंग्रेजी भाषा में की जाती हैं। आगे देखते हैं पीआईएल। पीआईएल के जनक कौन है? पीएन भगवती। और ये जनक देश कौन सा है? जनक देश है यूएसए। भारत में शुरुआत उन्नीस सौ उन्यासी में हुई थी, 1979 में इसकी जो है शुरुआत हुई। इसका पूरा नाम क्या है? Public interest litigation. आगे देख लेते हैं विविध संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। इसमें वर्तमान में अट्ठानवे संघ सूची में, उनसठ राज्य सूची में और बावन विषय समवर्ती सूची में सम्मिलित हैं। राज्य सूची, सॉरी शुरू से देखिए, मतलब याद करने के लिए, रटने के लिए, संघ सूची अट्ठानवे, राज्य सूची उनसठ और समवर्ती सूची बावन। अट्ठानवे उनसठ बावन, अट्ठानवे उनसठ बावन, ऐसे कर लीजिए। अब देखते हैं मूल रूप से कितनी थी, सत्तानवे थी, छियासठ थी और सैंतालीस थी। इससे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, अट्ठानवे उनसठ बावन। अब देखिए विविध अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर, ये राष्ट्रपति महाराष्ट्र और गुजरात राज्य के संबंध में विशेष उपबंध करता है। तीन सौ इकहत्तर क ये नागालैंड के संबंध में उपबंध करता है। तीन सौ इकहत्तर ख असम राज्य के संबंध में विशेष उपबंध है और तीन सौ इकहत्तर ग ये मणिपुर राज्य के संबंध में विशेष उपबंध का प्रावधान करता है। अब देखते हैं उच्च न्यायालय। तो भारत में कहाँ कहाँ उच्च न्यायालय है, इसको आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट के माध्यम से, कुछ विशेष है नहीं इसमें, देख लीजिए, पूरा दिखा दिया कहाँ कहाँ है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। चलिए उच्चतम न्यायालय और अधीनस्थ न्यायालय। अब देखते हैं उच्च न्यायालय। उच्च न्यायालय इसका परिचय देखते हैं। भारतीय संविधान के तहत राज्यों के प्रशासन, न्यायिक प्रशासन के शीर्ष में स्थित है उच्च न्यायालय। प्रावधान क्या है? भाग छह क के, भाग छह के अंतर्गत आता है और अध्याय भाग छह के अध्याय पांच के अंतर्गत ये सम्मिलित है। अनुच्छेद 214 से 231 तक ये आता है। प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय अपवाद सहित, कुछ राज्यों में नहीं है, लेकिन लगभग प्रत्येक राज्यों में एक उच्च न्यायालय का प्रावधान है।
आगे देखते हैं अधीनस्थ न्यायालय प्रावधान भारतीय संविधान में इसका प्रावधान भाग छह में है और भा, भाग छह के अध्याय छह में इसका वर्णन है। अनुच्छेद 233 से 237 तक इसका उल्लेख है। अब देखते हैं आगे उच्च न्यायालय विशेषता देखते हैं। यह एक अभिलेखीय न्यायालय है, साथ ही न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और पद धारण बासठ वर्ष की आयु तक ये करते हैं। त्यागपत्र ये राष्ट्रपति को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा कर सकते हैं। पदच्युत इनको राष्ट्रपति के आदेश से किया जा सकता है। देखते हैं भारत की संचित निधि। तो भारत की संचित निधि प्रावधान दो अनुच्छेद दो में भारत और राज्यों की संचित निधि और लो लोक लेखा का प्रावधान है। ठीक है, आगे देखते हैं राष्ट्रपति भारत की संचित निधि में व्यय की प्रक्रिया के नियम क्या है? तो संसद द्वारा विनियोग विधेयक पारित करके कोई धनराशि भारत की संचित निधि से निकालने का योग्य है। ठीक है, संसद द्वारा विनियोग विधेयक पारित करके ही कोई धनराशि भारत की संचित निधि से निकाली जा सकती है। आगे देख लेते हैं, इसमें हाँ हो चुका है। इधर देखते हैं संचित निधि पर भारित व्यय। तो देख लेते हैं भारत के संचित निधि पर कौन कौन से व्यय भारित हैं। लोकसभा अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष, राज्यसभा सभापति और उपसभापति के वेतन और भत्ते। देख लीजिए इसमें पेंशन नहीं है। राष्ट्रपति का वेतन और भत्ता एवं अन्य व्यय, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का वेतन, भत्ता तथा पेंशन। देख लीजिए पेंशन किसका है, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक का वेतन, भत्ता और पेंशन। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन, भत्ता और पेंशन। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का पेंशन। ध्यान रखिए पेंशन, इस इस बात को आप जरूर, मैं पेंशन बार बार इसलिए इंडिकेट कर रहा हूं कि आप ये देख सकें, ये ध्यान दे सकें कि किस पद के लिए पेंशन का उल्लेख संचित निधि में नहीं है। राज्य की कार्यपालिका देखते हैं, इसको परिचय देखें तो भारतीय राज्यों में सरकार की व्यवस्था ठीक केंद्र स्तर के तहत होती है, जैसे केंद्र स्तर पे है। राज्य कार्यपालिका भारतीय संविधान के भाग छह के अंतर्गत अध्याय दो में अनुच्छेद एक सौ तिरपन से एक सौ सड़सठ तक उल्लेखित है। अब देखते हैं राज्यपाल। तो राज्यपाल, एक सेकेंड, हाँ प्रावधान देखेंगे इसमें। रा, राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित है। प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होता है और नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। पद धारण करता है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत और पद त्याग वो राष्ट्रपति को संबोधित स्वहस्ताक्षरित लेख के द्वारा करता है। अर्हताएं क्या है? तो वो भारत का नागरिक होना चाहिए, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो और विशेष क्या है, राज्य सरकार के सभी कार्यकारी कार्य औपचारिक रूप से राज्यपाल के नाम से किए जाते हैं। उपलब्धियां, वेतन तथा भत्ते देखते हैं।
राज्य की संचित निधि पर भारित होता है इसका और कार्य मुख्य मंत्री की नियुक्ति, अन्य मंत्रियों की नियुक्ति मुख्यमंत्री की सलाह पर ही करता है। अंग देखते हैं, ये राज्य की विधानमंडल का अभिन्न अंग है। साथ ही शक्ति देखें तो राज्य विधानसभा के सत्र को बुलाने एवं सत्रावसान तथा विघटित करने के अधिकार इसके पास होता है। आगे देखते हैं राज्यपाल द्वारा नियुक्तियां। तो राज्य विधान परिषद के में कुल एक सौ एक बटे छः, सॉरी, राज्य विधान परिषद के कुल सदस्यों के एक बटे छह भाग को ये नामित करता है और राज्य विधानसभा के लिए आंग्ल भारतीय समुदाय से एक सदस्य, कितने, एक सदस्य को, जो कि अब वर्तमान में निष्प्रभावी हो गया, ये खत्म हो गया, तो इस प्रावधान को अब नहीं पढ़िए। पहले ये एक सदस्य को नियुक्त करता था, लेकिन अब 2019 में आंग्ल भारतीय समुदायों के लिए जो रिजर्वेशन आरक्षण की व्यवस्था थी उसको समाप्त कर दिया गया। तो अब एक भी सदस्य को ना तो लोकसभा में, ना तो राज्यसभा में, सॉरी, ना तो राज्यसभा में और ना तो यहाँ पे करता है, और ना ही ये लोकसभा में, कहीं नहीं करता। अब आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए कोई आरक्षण का प्रावधान नहीं है। राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक स्वीकृत देह और स्वीकृति रोक, ये राज्य विधानमंडल द्वारा जो पारित विधेयक हैं उसकी उनको स्वीकृति दे भी सकता है और रोक भी सकता है स्वीकृति, और विधेयक राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित भी कर सकता है। साथ ही पुनर्विचार हेतु वापस कर सकता है यदि वह गैर, गैर धन विधेयक हो। विधानमंडल द्वारा पुनः भेजने जाने की स्वीकृति अध्यादेश प्रख्यापित कर सकता है ये। साथ ही अध्यादेश भी ये जारी कर सकता है। और न्यायिक शक्तियां इसकी देखते हैं, इसके पास दंड को क्षमा, उसका प्रविलंबन, विराम और परिहार करने की शक्ति है, ध्यान रखिएगा। और ये दंडादेश, निलंबन और परिहार तथा लघुरण की शक्ति भी है इसके पास। ये सारी ये राज्य सूची के अंतर्गत कानून आने वाले कानूनों के संबंध में कर सकता है। आगे देखते हैं राज्यपाल की विवेकाधीन शक्तियां। इसके अन्य शक्तियों की तरह इसके पास विवेकाधीन शक्तियां भी होती हैं। कौन-कौन सी शक्तियां हैं देख लेते हैं। विधायिका द्वारा पारित किसी विधेयक को पुनर्विचार हेतु वो वापस कर सकता है। साथ ही लोकसभा में सरकार को अपना बहुमत सिद्ध करने का आदेश दे सकता है और अल्पमत में पाए गए मुख्यमंत्री को बर्खास्त भी कर सकता है। साथ ही किसी विधेयक पर अनुमति देने, रोकने अथवा राष्ट्रपति के विचार आरक्षित करने हेतु भी ये पुनः विवेक का अधिकार का अपने उपयोग करता है। आगे देखते हैं राज्य विधानमंडल एवं मंत्री परिषद। तो राज्य विधानमंडल परिचय देखते हैं। ये संविधान के भाग छह के अंतर्गत अध्याय तीन में अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से दो सौ बारह तक उल्लेखित है। किसने अनुच्छेद? एक सौ अड़सठ से दो सौ बारह तक। अंग है तो राज्य विधानमंडल के तीन अंग विधान परिषद, विधानसभा और राज्यपाल होते हैं। अब विधानसभा देख लेते हैं। तो विधानसभा सदस्य संख्या अधिकतम 500 हो सकती है, न्यूनतम छह साठ हो सकती है। कितनी? अधिकतम 500, न्यूनतम 60 हो सकती है। अपवाद सिक्किम और गोवा हैं।
आगे देखते हैं, विधानसभा अध्यक्ष अधिक अधिकार एवं कार्य, ये लोकसभा अध्यक्ष के समान होता है। निर्णायक मत किसी प्रश्न पर पक्ष एवं विपक्ष में मत बराबर होने की स्थिति में निर्णायक मत का प्रयोग कर सकता है। और संपर्क संस्थापक ये सदन और तथा राज्यपाल के मध्य एक संचार का कार्य करता है। आगे देखते हैं, सदस्यों के लिए अर्हता, तो ये भारत का नागरिक हो और न्यूनतम 25 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। आगे देखते हैं, विधान परिषद, इसका उल्लेख देखते हैं। संसद विधि द्वारा विधि द्वारा सृजन या उपबंध कर सकता है यदि उस राज्य की विधानसभा संकल्प से इसे पारित कर दे। अनुच्छेद 171 विधान परिषदों की संरचना, ध्यान रखिएगा विधान परिषद आर्टिकल 169 के तहत है, लेकिन इसकी संरचना अनुच्छेद एक सौ उन-, एक सौ इकहत्तर में आता है, ठीक है। एक सौ उनहत्तर में विधान परिषद का वर्णन है और इसकी संरचना 171 में। आगे देख लेते हैं, स्थायी सदन है और इसका कार्यकाल 6 वर्ष के लिए होता है। प्रत्येक दो तिहाई, प्रत्येक द्वितीय वर्ष की समाप्ति पर एक तिहाई सदस्य यथासंभव निकट निवृत्ति होते हैं। कितने? प्रत्येक 2 वर्ष पे एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त किए जाते हैं और पहली बार जब निवृत्ति हुई थी उस समय टॉस किया गया था। टॉस मतलब लकी ड्रॉ निकाला गया था। एक तिहाई सदस्य। सदस्य संख्या विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या का 1/3 भाग है और किसी भी दशा में 40 से कम नहीं हो सकता। और सदस्यों का निर्वाचन 5/6 सदस्यों का निर्वाचन होता है। अप्रत्यक्ष रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा और शेष 1/6 सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत होते हैं। आगे देखते हैं, रा-, राज्य मंत्रिपरिषद, इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 163 में है। 163 कहता है राज्यपाल को सलाह और सहायता देने हेतु एक मंत्रिपरिषद जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। एक सौ चौसठ कह, एक कहता है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा जबकि अन्य मंत्रियों की नियुक्ति मुख्यमंत्री की सलाह पर राज्यपाल द्वारा की जाएगी। मंत्रिपरिषद के मंत्रियों की कुल संख्या मुख्यमंत्री सहित उसके राज्य के विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 15% से अधिक नहीं हो सकती, लेकिन ये 12 से कम भी नहीं हो सकती। ठीक है, फिर से सुन लीजिए इसको। मंत्रिपरिषद के मंत्रियों की कुल संख्या मुख्यमंत्री सहित उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या का 15% से अधिक नहीं हो सकती, परंतु ये 12 से कम भी नहीं हो सकती। राज्य की मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। आगे देख लेते हैं किस राज्यसभा में, किस राज्य में कितनी सीटें हैं। इसको आप पॉज करके देख सकते हैं, देख लीजिए। स्पॉटेड है टोटल राज्य, सारे राज्य तो आप लगभग पहचान ही रहे होंगे, कौन कर्नाटक है, कौन आंध्र प्रदेश, कौन सा क्या, तो देख लीजिएगा। चलिए अब शक्तियों का पृथक्करण देखते हैं।
तो चलिए, शक्तियों का पृथक्करण, न्यायपालिका ये विधियों का, विधियों पर निर्णय करने की शक्ति है इसके पास। और देखिए शक्ति ऐसे पहले यहाँ से देखते हैं, शक्तियों का पृथक्करण तीन मेन रूप से मुख्य किया गया है। कैसे कैसे, एक सेकेंड। तो ये है विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में, ये मुख्यतः इन तीनों में किया गया है। और अब, अब उसके बाद फिर इन तीन में फिर शक्तियों का पृथक्करण अंदर अंदर कैसे, देखिए सेपरेशन ऑफ पावर कैसे किया गया है। अब देखिए सबसे पहले अगर हम विधायिका में देखें तो इसमें पृथक्करण राज्यसभा और लोकसभा में है। राज्यसभा अनुच्छेद 80 और लोकसभा अनुच्छेद इक्यासी, ये सदस्य संख्या ढाई सौ और बारह राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत और अधिकतम यहाँ पाँच सौ पचास सदस्य। और संविधान के अनुच्छेद उन्नीस सौ, सॉरी, संविधान के अनुच्छेद उन्यासी से एक सौ बाईस तक इसका वर्णन है। विधि पर कानून या निर्माण या विधि पर विधि या कानून निर्माण या प्रवर्तन करने की शक्ति इसके पास है। आगे देख लेते हैं, एक तो हो गया विधायिका पृथक्करण में पहला स्तंभ, दूसरा है कार्यपालिका, इसका उल्लेख बावन से अठहत्तर तक है। इसमें राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री है, वास्तविक नामिक शक्ति, नामिक नाम मात्र का प्रमुख है और वास्तविक प्रमुख प्रधानमंत्री है। निर्वाचक मंडल द्वारा निर्वाचन किया जाता है इसका, और लोकसभा में बहुमत के दल का नेता होता है। निर्वाचक मंडल अनुच्छेद चौवन के अंतर्गत आते हैं और निर्वाचक मंडल में कौन कौन है, तो लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्य व केंद्र शासित प्रदेश विधायिकाओं के निर्वाचित सदस्य। चलिए अब तो ये हो गया कार्यपालिका और विधायिका, तो शक्तियों का पृथक्करण कार्यपालिका और विधायिका में हो, हो गया। और उसके बाद अब न्यायपालिका को भी देख लेते हैं, तो तीनों में है सेपरेशन ऑफ पावर। ये क्या करता है, विधि या कानून के निर्णय को करता है। क्या विधि या कानून पर निर्णय की शक्ति इसके पास है। और इसमें भी तीन स्तर हैं, एक सर्वोच्च न्यायालय सबसे ऊपर, उसके नीचे उच्च न्यायालय और उसके नीचे उच्च न्यायालय। ध्यान रखिए ये एकीकृत न्यायालय हमारे यहाँ, हमारे यहाँ संरचना एकीकृत न्यायालय की है। और कार्यपालिका में देख लें तो ये विधि का या कानून का क्रियान्वयन करता है। देखिए कैसे सेपरेशन ऑफ पावर है, एक कानून बना रहा है, दूसरा उस कानून की जांच कर रहा है कि कानून सही है या नहीं, और तीसरा फिर उस कानून को लागू कर रहा है। तीनों अलग अलग। आगे देखते हैं राज्य कार्यपालिका। राज्य कार्यपालिका में अनुच्छेद एक सौ तिरपन राज्यपाल से संबंधित है। इसमें राज्य का संवैधानिक प्रमुख तथा केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में यह कार्य करता है। नियुक्ति राष्ट्रपति के मुहर लगे आज्ञा पत्र के माध्यम से अनुच्छेद 155 के, के तहत की जाती है। और कार्यकाल इसका सामान्यतः पांच वर्ष, किंतु यह वास्तव में राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही पद धारण करता है और इसका उल्लेख अनुच्छेद एक सौ छप्पन में है। आगे देख लेते हैं मुख्यमंत्री।
तो मुख्यमंत्री राज्य की कार्यपालिका हम लोग देख रहे थे, जिसमें राज, राज्यपाल देख लिया। अब मुख्यमंत्री देखते हैं। राज्य का वास्तविक प्रमुख है ये और विधानसभा में बहुमत प्राप्त दल का ये नेता होता है और इसकी नियुक्ति संविधान के अनुच्छेद 164 के माध्यम से की गई है और राज, राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत ये पद धारण करता है और विधानसभा में ये बहुमत बने रह, रहने तक बना रहता है। ठीक है, आगे देखते हैं मंत्रिपरिषद। तो मंत्रिपरिषद अनुच्छेद एक राज्यपाल को सहायता एवं सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद के गठन का प्रावधान अनुच्छेद एक करता है। महाधिवक्ता ये राज्य का सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है और अनुच्छेद पैंसठ में महाधिवक्ता का वर्णन है। आगे देख लेते हैं, अनुच्छेद 165 में इसका वर्णन है, साथ ही इसकी नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है और कार्यकाल निश्चित नहीं है, राष्ट्रपति के प्रसाद पर पद धारण करता है। अगला है केंद्र राज्य संबंध। इसमें सबसे पहले देखेंगे केंद्र राज्य संबंध में विधायी संबंध, प्रशासनिक संबंध और वित्तीय संबंध आते हैं। तो इसमें हम विधायी से स्टार्ट करेंगे। तो विधायी संबंध में संविधान के भाग 11 के अनुच्छेद 245 से 255 तक इसका उल्लेख है। अवशिष्ट विधायी शक्तियां संघीय संसद को प्रदत्त की गई हैं। साथ ही केंद्र और राज्य के मध्य शक्ति या विधायी शक्तियों के बंटवारे हेतु तीन सूचियों का प्रावधान किया गया है। कौन कौन सी? संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। और सातवीं अनुसूची में इसका वर्णन है। अनुच्छेद दो सौ उनचास बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आर्टिकल 249 ये राज्य सूची के विषयों के संबंध में संसद की विधायी शक्ति का उल्लेख करता है। किसके? राज्य सूची के विषय के संबंध में संसद की विधायी शक्तियों का उल्लेख अनुच्छेद दो सौ उनचास करता है। आगे देखते हैं प्रशासनिक शक्ति। और प्रशासनिक संबंध में क्या है? प्रशासनिक संबंध में संसद के भाग 11 के अंतर्गत अनुच्छेद 256 से दो तक केंद्र राज्य संबंध के प्रशासनिक संबंध का वर्णन है। संघ राज्य द्वारा कुछ दशाओं में राज्यों पर नियंत्रण है। अनुच्छेद दो केंद्र और राज्यों के मध्य समन्वय स्थापित करने हेतु राष्ट्रपति को एक अंतरराज्यीय परिषद के गठन का शक्ति देता है। कौन अनुच्छेद? दो सौ तिरसठ। दो सौ तिरसठ केंद्र राज्य के मध्य समन्वय स्थापित करने हेतु राष्ट्रपति को अंतरराज्यीय परिषद के गठन का शक्ति देता है। वित्तीय संबंध देखते हैं तो केंद्र राज्य संबंध में वित्तीय संबंध में संविधान के भाग 12 के अनुच्छेद दो सौ अड़सठ से दो सौ इक्यासी तक इसका प्रावधान है। भारत की आकस्मिक निधि की स्थापना इसके तहत की जाती है और राज्य की आकस्मिकता निधि की स्थापना भी इसी के तहत होती है। साथ ही कुछ राज्यों को संघ से अनुदान की व्यवस्था भी इसी के तहत है और वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद 280 के तहत होता है और उसका भी इसी के अंतर्गत आता है, वो विधायी शक्ति के अंतर्गत आता है, सॉरी वित्तीय शक्ति के अंतर्गत आता है या वित्तीय संबंध बोल सकते हैं उसको। अब देखते हैं आपात उपबंध। आपात उपबंध में देख लेते हैं संविधान के भाग 18 में इसका उपबंध है और आपात उपबंध तीन प्रकार के आपात होते हैं। कौन कौन से? एक राष्ट्रीय आपातकाल, दूसरा है राष्ट्रपति शासन और तीसरा है वित्तीय आपातकाल। तो राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद दो सौ बावन, राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद तीन सौ, सॉरी मिस्टेक हो गया, दो सौ बावन नहीं है वो तीन सौ बावन है। देखिए ऐसे याद रखिए, बावन छप्पन साठ, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, चार चार साल का गैपिंग करके याद कर लीजिए, बावन छप्पन साठ। तो राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल बावन के तहत, तीन सौ बावन के तहत और राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन के तहत और वित्तीय आपातकाल तीन सौ साठ के तहत उल्लेखित है। आगे देखते हैं राष्ट्रीय आपात उद्घोषणा के आधार क्या है? तो उद्घोषणा का आधार युद्ध तथा बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह स्थिति उत्पन्न होने पर, उसका संकट सन्निकट होने पर, संघीय मंत्रिमंडल का लिखित विनिश्चय प्राप्त होने पर राष्ट्रपति द्वारा यह किया जाता है। उद्घोषणा का अनुमोदन ये दोनों सदनों द्वारा विशेष बहुमत से एक माह के भीतर होना चाहिए। उद्घोषणा का अनुमोदन दोनों सदनों द्वारा विशेष बहुमत से एक माह के भीतर होना चाहिए, मतलब तीस दिनों के अंदर राष्ट्रीय आपातकाल का अनुमोदन होना चाहिए। आगे देख लेते हैं राष्ट्रपति शासन, उल्लेख इसका तीन सौ छप्पन में है, बावन था, बावन चार छप्पन, तीन सौ छप्पन में है। उद्घोषणा का आधार क्या है? राष्ट्रपति का किसी राज्य के राज्यपाल से प्रतिवेदन मिलना, आ, मिलने पर या अन्यथा यह समाधान की ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है कि राज्य का शासन संविधान के उपबंधों के अनुसार संचालन नहीं हो सकता। तो विशेष देख लेते हैं, राज्य राष्ट्रपति को राज्य सरकार द्वारा समस्त विधायी शक्तियां प्राप्त हो जाती हैं। तो राज्य सरकार की समस्त विधायी शक्तियां राष्ट्रपति शासन लगने पर राष्ट्रपति को प्राप्त हो जाती हैं। अब देखते हैं संसद द्वारा राज्य के विधानमंडल की विधायी शक्तियां का प्रयोग किया जाता है। उद्घोषणा जारी होने के दो माह के भीतर, ध्यान रखिएगा उसमें एक माह है, इसमें दो माह के भीतर, दो माह के भीतर दोनों सदनों द्वारा अनुमोदन अपेक्षित है और दोनों सदनों द्वारा स्वीकृति राष्ट्रपति शासन की अवधि छह माह तक होती है। प्रत्येक छह माह पर संसद द्वारा स्वीकृति अधिकतम तीन वर्षों तक के लिए विस्तार किया जा सकता है। तो राष्ट्रपति शासन छह छह माह तक बढ़ा के हम तीन वर्ष तक इसको बढ़ा सकते हैं। आगे देखते हैं वित्तीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ साठ, बावन छप्पन साठ। अब तीन सौ साठ में देखते हैं उद्घोषणा का आधार क्या है। राष्ट्रपति की तुष्टि, राष्ट्रपति की तुष्टि विधि का आधार है, जिसका उद्घोषणा का आधार है, या भारत या उसके किसी क्षेत्र में वित्तीय स्थिति पर खतरा। उद्घोषणा संसद स्वीकृति, उद्घोषणा पर संसद स्वीकृति देखते हैं, ये भी दो माह, दो माह तक होता है और सामान्य बहुमत से होता है। अब देखते हैं अवधि, आपात की अवधि अनिश्चित काल के लिए तब प्रभावी जब तक कि पश्चात उस उद्घोषणा के द्वारा इसको वापस न ले लिया जाए। प्रावधान क्या है? राज्य के सभी मामलों पर केंद्र का नियंत्रण स्थापित हो जाता है और भारत में आज तक ये कभी लागू नहीं हुआ है।
आगे देखते हैं वित्त आयोग। वित्त आयोग का उल्लेख अनुच्छेद 280 के तहत किया गया है और ये प्रत्येक पांच वर्ष के अंतराल पर इसका गठन किया जाता है और आवश्यकता अनुसार उससे पहले एक वित्त आयोग का गठन भी किया जा सकता है। कार्य क्या है? संघ और राज्यों के मध्य करों के शुद्ध आगमों का विवरण प्रस्तुत करना। आगे देखते हैं अनुच्छेद 275 के तहत भारत की संचित निधि में राज्यों के राजस्व का में सहायता अनुदान की व्यवस्था है। देखते हैं राज्य वित्त आयोग की सिफारिश के आधार पर राज्यों में स्थानीय निकायों, पंचायतों और नगर पालिकाओं के संसाधनों की आपूर्ति हेतु राज्य की संचित निधि के संवर्धन के लिए भी ये उपाय दे सकता है। साथ ही सुदृढ़ वित्त के हित में कोई अन्य विषय जो राष्ट्रपति द्वारा आयोग को निर्दिष्ट किया जाए। आगे देखते हैं अब है नीति आयोग, उससे पहले योजना आयोग। योजना आयोग देखते हैं, ये भूतपूर्व अब है नहीं, पहले था। तो परिचय इसका देखते हैं, ये संविधानेतर संस्था है और परामर्शदात्री संस्था है, थी, है नहीं, थी। और केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक संकल्प द्वारा 15 मार्च 1950 को ये लाई गई थी। पदेन अध्यक्ष इसका प्रधानमंत्री होता था और प्रथम अध्यक्ष इसके जवाहरलाल नेहरू थे। प्रथम उपाध्यक्ष गुलजारी लाल नंदा थे। मुख्य कार्य क्या था? पंचवर्षीय योजनाओं का निर्माण करना। नीति आयोग का कार्य क्या है? नीति आयोग के तो अनगिनत कार्य हैं, सारे कार्य जो देखिए वही नीति आयोग करता है। सही तरह से तो आदमी समझ ही नहीं सकता कि नीति आयोग करता क्या क्या है। थिंक टैंक है, बस इतना ही समझ। चलिए, तो 1 जनवरी 2015 योजना आयोग के स्थान पर इसका गठन किया गया। 1 जनवरी 2015 जरूर याद रखिएगा, 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन किया गया और इसका पूरा नाम है national institute for transforming India. पदेन अध्यक्ष इसके भारत के प्रधानमंत्री हैं और उपाध्यक्ष भारत के भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री के समान होते हैं। और विशेष क्या है? सलाहकारी संघवाद के सिद्धांत पर आधारित है। सलाहकारी सॉरी सहकारी संघवाद के सिद्धांत पर यह आधारित है। और लोकपाल महत्वपूर्ण आयोग, ओम्बड्समैन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नागरिकों की शिकायतों के निवारण हेतु बनाई गई संस्था है और स्थापना 1809 में स्वीडन में स्वतंत्र पर्यवेक्षी एजेंसी के रूप में हुई थी। आगे देखते हैं संविधान एवं लोकपाल। लोकपाल नाम वर्ष उन्नीस में एल एम संघवी द्वारा दिया गया। एक सेकेंड, लोकपाल नाम उन्नीस में एल एम संघवी द्वारा दिया गया था। भारत के पहले लोकपाल अध्यक्ष पिनाकी चंद्र घोष थे। ध्यान रखिएगा, पिनाकी चंद्र घोष भारत के पहले लोकपाल अध्यक्ष थे। कुल आठ स्थायी स्थायी पैनल में चार न्यायिक सदस्य और चार गैर न्यायिक सदस्य होते हैं। अब देखते हैं प्रथम सर्वप्रथम लोकपाल संस्था की अवधारणा की कल्पना स्वीडन में हुई थी और भारत में वर्ष उन्नीस में पहले प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन किया गया, जिसके अध्यक्ष मोरारजी देसाई थे। केंद्र में लोकपाल तथा राज्यों में लोकपाल नामक कानून व्यवस्था स्थापना की सिफारिश मोरारजी देसाई ने ही की थी। और ऐसे, ऐसा व्यक्ति जो भारत का मुख्य न्यायमूर्ति हो या रहा हो, उच्चतम न्यायालय का कोई न्यायाधीश है या रहा है, योग्यता रखता है लोकपाल के अध्यक्ष होने की। फिर से देख लीजिए, ऐसा व्यक्ति जो भारत का मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति है या फिर रहा हो पहले, और दूसरा या फिर कहता है कि उच्चतम न्यायालय का कोई न्यायाधीश है या रहा हो, तो वो क्या रखता है, लोकपाल बनने का, लोकपाल अध्यक्ष बनने की योग्यता रखता है। आगे देखते हैं, अध्यक्ष और अध्यक्ष और प्रत्येक सदस्य अपने पद पर बने रहते हैं कार्यभार ग्रहण करने की तारीख से पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु तक, जो भी पहले हो। लोकपाल अध्यक्ष का वेतन, भत्ते और सेवा की अन्य शर्तें समान होंगी, भारत के मुख्य न्यायाधीश के समान होती हैं। आगे देखते हैं, लोकपाल अध्यक्ष एवं सदस्य हेतु चयन समिति। तो इसमें अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री और सदस्य होते हैं लोकसभा सदस्य, लोकसभा में विपक्ष के नेता और भारत के मुख्य न्यायमूर्ति या उनके द्वारा निर्दिष्ट उच्चतम न्यायालय का कोई न्यायाधीश, राष्ट्रपति द्वारा नाम निर्दिष्ट किए जाने वाला एक विख्या-, विख्यात विधिवेत्ता। आगे देखते हैं, भारतीय संदर्भ में देखते हैं, भारतीय लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत जन शिकायतों के निवारणार्थ ओम्बड्समैन की के समकक्ष लोकपाल या लोकायुक्त की अधिनियम 2013 1 जनवरी 2014 को राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृत की गई। ध्यान रखिएगा, लोकपाल या लोकायुक्त अधिनियम 2013 1 जनवरी 2014 को राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृत हुआ। केंद्रीय स्तर पर लोकपाल एवं राज्य के स्तर पर लोकायुक्त की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है। लोकपाल संस्था केंद्रीय स्तर पर गैर संवैधानिक गैर संवैधानिक दर्जे वाली वैधानिक निकाय है ये, और ये एक अध्यक्ष, अध्यक्ष और आठ से अनधिक सदस्यों का प्रावधान करती है। संस्थान, संस्था का गठन मार्च 2019 में प्रथम अध्यक्ष पिनाकी चंद्र घोष, लोकपाल के प्रथम अध्यक्ष पिनाकी चंद्र घोष 2019 में इनका गठन हुआ। अब महाराष्ट्र में देखते हैं, भारत का प्रथम राज्य लोकायुक्त कार्यालय की स्थापना 1971 में इसने किया था। पहला का, भारत का पहला राज्य है जिसने लोकायुक्त कार्यालय की स्थापना 1971 में ही कर दी थी। ओडिशा देखें, लोकायुक्त से संबंधित विधेयक पारित करने वाला प्रथम राज्य, लोकायुक्त से संबंधित विधेयक पारित करने वाला प्रथम राज्य 1970 में इसने पारित किया था और ये प्रथम राज्य था लोकायुक्त से विधेयक पारित करने वाला, लोकायुक्त से संबंधित विधेयक ओडिशा, ध्यान रखिए। बोहरा समिति राजनेताओं और अपराधियों के बीच गठजोड़ की जांच करने से संबंधित है। राजमन्नार समिति भारतीय प्रशासनिक सेवा एवं भारतीय पुलिस सेवा को समाप्त करने की सिफारिश। फिर से सुन लीजिए, भारतीय प्रशासनिक सेवा एवं भारतीय पुलिस सेवा को समाप्त करने की सिफारिश राजमन्नार समिति ने किया था या राजमन्नार आयोग ने किया था।
राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यह गैर संवैधानिक या गैर संवैधानिक निकाय है। गठन इसका 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुआ। अध्यक्ष एवं सदस्य की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। नियुक्ति हेतु गठित समिति की संरचना देख लेते हैं इसमें। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार की नियुक्ति जो होती है उसकी संरचना क्या है उसकी समिति की, तो नियुक्ति संबंधित समिति की राष्ट्रपति, केंद्रीय गृह मंत्री, लोकसभा एवं राज्यसभा में विपक्ष के नेता, लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा के उपसभापति, ये इसकी नियुक्ति संबंधित समिति की संरचना में शामिल है। शक्तियां क्या है? मात्र सलाहकारी प्रवृत्ति की होती है, चिल्ला सकती है, उससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकती। चलिए, प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग गठन पांच जनवरी उन्नीस सौ छाछठ को, अध्यक्ष मोरारजी देसाई हैं और भारत में लोकपाल एवं लोकायुक्त की स्थापना का सुझाव दिया था इसने। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में के हनुमंतैया इसके अध्यक्ष थे। ठीक है, प्रथम सुधार प्रशासनिक सुधार आयोग, इसका गठन फिर से सुन लीजिए, बहुत जरूरी है। प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन पांच जनवरी उन्नीस सौ छाछठ में किया गया था। मोरारजी देसाई इसके अध्यक्ष थे प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग के। ठीक है, और फिर उन्नीस सौ सड़सठ में के हनुमंतिया इसके अध्यक्ष रहे। आगे देख लेते हैं संविधान के प्रमुख भाग, विषय एवं संबंधित अनुच्छेद। तो ये पहले ही कराया जा चुका है, फिर भी ये देख लीजिए क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। भाग एक, संघ तथा उसका राज्य क्षेत्र, अनुच्छेद एक चार के अंतर्गत आता है। भाग दो, जिसमें नागरिकता का उल्लेख है और अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में इसका वर्णन है। अनुच्छेद तीन मूल अधिकार, सॉरी भाग तीन मूल अधिकार, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक इसका वर्णन है। भाग चार, इसके अंतर्गत राज्य के नीति निर्देशक तत्व आते हैं और अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक इसका वर्णन है। भाग चार क मूल कर्तव्य इसमें आता है और भाग चार क में इक्यावन क। भाग पांच में देखते हैं, इसमें संघ सरकार है और ये बावन से लेके एक सौ इक्यावन तक वर्णन है इसका। भाग पांच संघ सरकार, अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक। भाग छह देखते हैं, राज्य सरकार, अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक। फिर देखते हैं भाग नौ, ये पंचायत है, अनुच्छेद दो सौ तिरालीस स से ण तक। दो सौ सॉरी फिर से देख लीजिए, भाग नौ पंचायत इसके अंतर्गत सम्मिलित है और अनुच्छेद दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस ण तक सम्मिलित है इसमें। भाग नौ क में नगर पालिका आती है और अनुच्छेद दो सौ तिरालीस त से दो सौ तिरालीस य छ तक का वर्णन है। आगे देखते हैं भाग दस सॉरी ग्यारह, इसमें संघ और राज्यों के बीच संबंध है, 245 से दो तक अनुच्छेद इसमें आता है। भाग 15 ये निर्वाचन आयोग, निर्वाचन से संबंधित है, इसमें अनुच्छेद 324 से 329 का तक आता है। भाग 16 है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़े वर्ग एवं आंग्ल भारतीय समुदाय के संबंध में विशेष उपबंध करता है और अनुच्छेद 330 से 342 क तक इसका वर्णन है। अब देखते हैं भाग सात, भाग सात में सॉरी सत्रह, भाग सत्रह में राजभाषा है और ये तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन तक इसमें वर्णित है। भाग अठारह देखते हैं, भाग अठारह आपात उपबंध का है और इसमें तीन सौ बावन से तीन सौ साठ तक आता है। भाग बीस संविधान संशोधन से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ इसके अंतर्गत आता है। आगे देखते हैं विविध, विविध में लोकसभा, एक सेकेंड, विविध में लोकसभा अध्यक्ष अपने निर्णायक मत का प्रयोग करते करते हैं केवल टाई की स्थिति में। आम चुनाव के बाद नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ प्रोटेम स्पीकर दिलाते हैं। प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति करता है लोकसभा के संदर्भ में राष्ट्रपति और विधानसभा के संदर्भ में राज्यपाल। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र लोकसभा अध्यक्ष को सौंपता है, तो लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा उपाध्यक्ष को अपना त्यागपत्र देता है। भारत में स्थानीय स्वशासन देखते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड रिपन स्थानीय स्वशासन, भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है इनको, और शहरी स्थानीय स्वशासन और पंचायती राज व्यवस्था। स्थानीय स्वशासन एक तो होता है पंचायती राज व्यवस्था और दूसरा शहरी शासन। अब देखते हैं बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन, इसने पंचायती राज का शिल्पी कहा जाता है। पंचायती राज का शिल्पी बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन को कहा जाता है। इसने त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की सिफारिश की थी जो कि आज लागू है, जिला स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर और ग्राम स्तर पर। आगे देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य, पंचायती राज प्रणाली को संवैधानिक दर्जा तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा दिया गया और पंचायत में महिलाओं को एक बटे तीन आरक्षण का प्रावधान दो सौ तिरालीस घ तीन के अंतर्गत आता है। पंचायती राज व्यवस्था प्रभाव में आई 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से पंचायती राज व्यवस्था प्रभाव में है। पंचायती राज व्यवस्था संबंधित अनुच्छेद दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस ऋण तक आता है। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन नागौर के राजस्थान में किया गया था। आगे देखते हैं अन्य समितियां। पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित अन्य समितियां में अशोक मेहता समिति जो कि 1977 में गठित की गई थी, जेवी राव समिति, जेवी के राव समिति 1985 में गठित की गई थी, एल एम सिंघवी समिति 1986 में, पी के थुंगन समिति 1988 में गठित की गई थी। अब ये फैक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको भी ध्यान रखिए। द्विस्तरीय द्विस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का सुझाव अशोक मेहता ने दिया था। कमजोर पंचायती राज संस्था को बिना जड़ की घास किसने कहा? जीवी के राव समिति ने कहा था। पंचायत सामान्यतः पंचायतों का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। आगे देख लेते हैं आ, अब इसमें देख लेते हैं कि ये जो तीनों स्तर हैं, ग्राम पंचायत, पंचायती समिति और जिला परिषद, इसमें गठन इसका कैसे होता है। तो जो ग्राम पंचायत है ना, इसकी स्थापना प्रत्यक्ष रूप से चुने गए प्रतिनिधियों के माध्यम से होती है। तो ग्राम पंचायत की प्रत्यक्ष रूप से चुने गए प्रतिनिधि होते हैं, लेकिन पंचायत समिति और जिला परिषद में अप्रत्यक्ष रूप से चुने हुए सदस्य होते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं शहरी स्थानीय निकाय, इसका संवैधानिक दर्जा चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा इसको प्रदान किया गया और संविधान में भाग नौ क को जोड़ दिया गया। बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। तो बारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? स्थानीय निकाय से, शासन से। अब इसमें भी देख लेते हैं, इसका स्तर त्रिस्तरीय इसका भी है, तो कैसे है? तो पहले नगर पंचायत, फिर नगर पालिका परिषद, फिर नगर निगम होता है। तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम प्रभावी हुआ एक जून उन्नीस सौ तिरानवे से। याद रखिएगा, एक जून उन्नीस सौ तिरानवे से चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम प्रभावी है। संविधान के भाग नौ क में शामिल अनुच्छेद अनुच्छेद दो सौ तिरालीस त से अनुच्छेद दो सौ तिरालीस य छ तक है। भारत में शहरी स्थानीय शासन आठ प्रकार के हैं। आगे देख लेते हैं भारत भारत शहरी स्थानीय शासन के प्रकार, ये जो आठ प्रकार के हैं उनको देख लेते हैं। नगर निगम, नगर पालिका, अधिसूचित क्षेत्र समिति, नगर क्षेत्रीय समिति, छावनी परिषद, नगरीय क्षेत्र, न्यास पत्तन और विशेष उद्देश्य के लिए गठित एजेंसी। आगे देखते हैं, आगे है राष्ट्रीय एवं राज्य स्तरीय दल की मान्यता। अब देख लेते हैं राष्ट्रीय दल की मान्यता, चुनाव चिन्ह, आरक्षण एवं आवंटन आदेश उन्नीस सौ अड़सठ के अनुसार किसी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय राजनीतिक दल का दर्जा प्राप्त करने के लिए अधोलिखित तीन में, में से अधोलिखित तीन में से किसी एक शर्त को पूरा करना आवश्यक है। तो तीन शर्तें कौन-कौन सी हैं देख लेते हैं। पहला कहता है कि यदि कोई पार्टी लोकसभा के पिछले आम चुनाव में कम से कम तीन विभिन्न राज्यों में कुल मिलाकर कुल लोकसभा की सीटों में से कम से कम दो प्रतिशत आधे से अधिक विभिन्न को एक माना जाएगा, दो प्रतिशत सीटें जीतती है। ठीक है, आगे देखते हैं, या तो उस पार्टी के प्रत्याशी को कम से कम चार राज्यों में पिछले लोकसभा आम चुनाव या राज्य के विधानसभा चुनाव में पड़े कुल वैध मतों का न्यूनतम छह प्रतिशत मत और कम से कम चार लोकसभा सीटें प्राप्त हुई हों, तब भी उसे राष्ट्रीय दल माना जाएगा। या यदि कोई पार्टी चार या चार से अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता रखती है, तब भी उसे राष्ट्रीय दल माना जाएगा।
अब देख लेते हैं इधर राज्य स्तरीय दल की मान्यता। तो राज्य इसका भी देखिए चुनाव चिन्ह और राष्ट्र आदेश ये उन्नीस सौ अड़सठ के तहत है, इसके अनुसार भी निम्न शर्तों को पूरा करना है। तो शर्तें कौन कौन सी हैं सीधे देख लेते हैं। उस राजनीतिक दल को राज्य विशेष में हुए विगत विधानसभा चुनाव में न्यूनतम छह प्रतिशत वैध मत एवं न्यूनतम दो सीटें प्राप्त हों, या राज्य विधानसभा की कुल सीटों में न्यूनतम तीन प्रतिशत या न्यूनतम तीन सीटों में से जो अधिक हो प्राप्त हो, या फिर उस राजनीतिक दल को विगत लोकसभा आम चुनाव में राज्य विशेष में न्यूनतम छह प्रतिशत वैध मत और राज्य की न्यूनतम एक लोकसभा सीट प्राप्त हो, या राज्य में प्रत्येक 25 सीटों के लिए कम से कम एक सीट या राज्य के लिए निर्धारित संख्या का भाग प्राप्त हो। फिर से सुन लीजिए, उस राजनीतिक दल को विगत लोकसभा आम चुनाव में राज्यसभा में न्यूनतम छह प्रतिशत वैध मत और राज्य की न्यूनतम एक लोकसभा सीट प्राप्त हो, या राज्य में प्रत्येक 25 सीटों के लिए कम से कम एक सीट प्राप्त हो। ठीक है, आगे देखते हैं, या फिर या फिर उस राजनीतिक दल को विगत लोकसभा या विधानसभा चुनाव में न्यूनतम आठ प्रतिशत वैध मत प्राप्त हुए हों। यह शर्त 2011 में जोड़ी गई थी। आगे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। राजनीतिक राजनीतिक दलों का पंजीकरण भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा किया जाता है और यह यह जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे इक्यावन के तहत राजनीतिक दलों के पंजीकरण संबंधित प्रावधान है। ध्यान रखिएगा, जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत राजनीतिक दलों के पंजीकरण से संबंधित प्रावधान है। इसी में राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल और राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता भारत के चुनाव आयोग द्वारा प्रदान की जाती है। बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा राजनीतिक दलों को वर्ष 1985 में सर्वप्रथम संवैधानिक मान्यता मिली। ठीक है, आगे देखते हैं भारतीय यहाँ पे प्रमुख भारत में प्रमुख आठ राष्ट्रीय राजनीतिक दल हैं। तो इन राष्ट्रीय दलों को देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे भाजपा, फिर कांग्रेस, फिर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी राकपा जिसको कहते हैं, अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस बहन जी वाली, नेशनल पीपुल्स पार्टी एनपीपी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जिसको भाकपा कहते हैं, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी मकपा और बहुजन समाजवादी पार्टी, ये भी बहन जी हैं मायावती जी, बसपा। सूचना का अधिकार, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005, ये लोकसभा में 11 मई 2005 को पारित हुआ, राज्यसभा में 12 मई 2005 को, और राष्ट्रपति की स्वीकृति 15 जून 2005 को मिली। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें 12 अक्टूबर 2005 है। 12 अक्टूबर 2005 से जम्मू कश्मीर के अतिरिक्त ये देश के समस्त भाग में प्रभावी हो गई। जम्मू एवं कश्मीर के विशेष दर्जे के समापन के बाद 31, ये ध्यान रखिए, 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख में भी ये लागू हो गई, ठीक है ना। आगे देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। आरटीआई अधिनियम के तहत सूचना के लिए अनुरोध करने वाले आवेदक द्वारा मांगे जाने वाले कारणों को देना आवश्यक या अपेक्षित नहीं है। आपको कारण बताने की जरूरत नहीं है। उच्चतम न्यायालय, सॉरी, उच्च न्यायालय जिस, जिसने कहा कि आरटीआई आवेदक को सूचना मांगने का कारण बताना चाहिए, ये मद्रास उच्च न्यायालय सितंबर 2014 में कहा। सूचना का अधिकार अधिनियम उद्देश्य इसका क्या है? सार्वजनिक पदाधिकारियों से सूचना प्राप्त करने की पहुंच उपलब्ध कराना। फिर से सुन लीजिए, सूचना का अधिकार अधिनियम का उद्देश्य सार्वजनिक पदाधिकारी से सूचना प्राप्त करने की पहुंच उपलब्ध कराना। अब सूचना का अधिकार अधिनियम, अधिनियम जिम्मेदार है नौकरशाही में उत्तरदायित्व और मनोभाव बढ़ाने में। साथ ही सूचना का अधिकार है एक विधिक अधिकार है ये। साथ ही सर्वोच्च न्यायालय द्वारा इसे वाक एवं अभिव्यक्ति स्वतंत्रता के मूल अधिकार के अभिन्न अंग भी माना गया है। और सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की उद्देशिका में उल्लिखित है सूचना की पारदर्शिता, सूचना का प्रकटन, संसूचित नागरिकता एवं लोकतांत्रिक आदर्श की प्रभुता। अब आरटीआई अधिनियम के प्रमुख प्रावधान देखते हैं। तो आरटीआई सूचना के अधिकार का अभिप्राय किसी लोक पदाधिकारी द्वारा नियंत्रित सूचनाओं तक है। आरटीआई के दायरे में शामिल है भारत के मुख्य न्यायाधीश का कार्यालय, केंद्र सरकार, राज्य सरकार, पंचायती राज संस्थाएं, स्थानीय निकाय तथा प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से सरकारी सहायता प्राप्त गैर सरकारी संगठन। आगे देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य है, विश्व में, विश्व के देशों में स्वीडन पहला देश है जिसने उन्नीस सौ छाछ, सत्रह सौ छाछठ ईस्वी में फ्रीडम ऑफ प्रेस एक्ट के तहत सूचना का अधिकार अपने नागरिकों को प्रदान किया। विश्व, दक्षिण अफ्रीका देखते हैं, विश्व का एकमात्र देश है जिसके संविधान में सूचना के अधिकार को विशेष रूप से उल्लेख किया गया है। भारत में सूचना के अधिकार आंदोलन का प्रारंभ मजदूर किसान, मजदूर किसान शक्ति संगठन द्वारा किया गया था। सूचना का अधिकार मजदूरों ने मांगा, मजदूर किसान शक्ति संगठन द्वारा। और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा एसपी गुप्ता बनाम भारत संघवाद उन्नीस सौ बयासी में सूचना के अधिकार को शामिल किया गया। अनुच्छेद उन्नीस वन ए के वर्णित वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मूल अधिकार के रूप में। सर्वप्रथम आरटीआई कानून का मसौदा प्रस्तुत किया गया उन्नीस सौ में कंज्यूमर एक्शन, सॉरी, उन्नीस सौ तिरानवे में consumer education and research council Ahmedabad द्वारा। आगे देखते हैं, वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में भारत सरकार को आरटीआई पर मॉडल कानून सौंपा जस्टि-, जस्टिस पीबी सामंत की अध्यक्षता में भारतीय प्रेस परिषद ने। सूचना की स्वतंत्रता अधिनियम 2002 आधारित है एच डी सोरी की अध्यक्षता वाले कार्यबल की रिपोर्ट में। वर्ष 2005 में राष्ट्रीय स्तर पर आरटीआई अधिनियम लागू होने से पूर्व इस प्रकार के अधिनियम लागू करने वाला देश का पहला राज्य तमिलनाडु वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में। अब देखते हैं, इसको फिर से देख लीजिए, वर्ष 2005, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। वर्ष 2005 में आरटीआई, राष्ट्रीय स्तर पर आरटीआई अधिनियम लागू होने से पूर्व इस प्रकार का अधिनियम लागू करने वाला देश का पहला राज्य तमिलनाडु है। तमिलनाडु केंद्र ने लागू नहीं किया था, उससे पहले ही तमिलनाडु ने लागू कर दिया था। आरटीआई अधिनियम के प्रमुख प्रावधान देखते हैं। सूचना के अधिकार में शामिल है कार्य दस्तावेज अभिलेखों का निरीक्षण करना और दस्तावेजों या अभिलेखों की प्रमाणित प्रतिलिपि प्राप्त करना, साथ ही सामग्री की सामग्री का नमूना लेना, प्रिंट आउट, डिस्क, कॉन्सेप्ट, कैसेट्स या अन्य इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों से सूचना प्राप्त करना। प्रत्येक प्राधिकार के तहत एक जन सूचना अधिकारी पीआईओ की नियुक्ति का प्रावधान है और सूचना का अनुरोध प्राप्त करना, सूचना का अनुरोध प्राप्त होने पर 30 दिनों के भीतर जानकारी उपलब्ध कराना पीआईओ का दायित्व है। मांगी गई सूचना में कि व्यक्ति के जीवन या स्वतंत्रता से संबंधित होने के 48 घंटे के भीतर सूचना उपलब्ध कराना भी आवश्यक है। आगे देख लेते हैं, आरटीआई अधिनियम की धारा 8 में राष्ट्र, राष्ट्र में राष्ट्र की अखंडता, सुरक्षा, सामरिक हित आदि उन अपवादों का उल्लेख जिनसे जुड़ी सूचनाएं नहीं दी जा सकती शामिल हैं। आगे देखते हैं अनुच्छेद और प्रावधान। तो अनुच्छेद 17 वित्त विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध का प्रावधान करता है। संविधान की आत्मा बी आर अंबेडकर ने कहा था। और अनुच्छेद 20 अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण का प्रावधान करता है। साथ ही अनुच्छेद 22, अनुच्छेद 22 गिरफ्तारी और निरोध के संबंध में संरक्षण देता है। अनुच्छेद 111 विधेयक पर राष्ट्रपति की स्वीकृति का उपबंध करता है। अनुच्छेद 160 राष्ट्रपति के द्वारा राज्यपाल के कृत्यों का निर्वहन। अनुच्छेद 105 में संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार का उल्लेख है। अनुच्छेद 108 में साधारण विधेयक के लिए संयुक्त बैठक का प्रावधान है। 109 में धन विधेयक के संबंध में विशेष प्रक्रिया का प्रावधान है। अनुच्छेद 110 धन विधेयक की परिभाषा बताता है। अनुच्छेद 122 संसद की कार्यवाही की जांच को प्रतिबंधित करता है। अनुच्छेद 32 ये संवैधानिक उपचारों का अधिकार इसमें सम्मिलित है। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर विधान परिषद के गठन का चर्चा करता है। विधान परिषद, विधानसभा को विधान परिषद का सृजन करने का प्रस्ताव अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत। और 350 का ये शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा को शामिल करने की बात करता है। अनुच्छेद 344 राजकीय भाषा आयोग 1955 में बीजी खेर।
उन्नीस सौ अनुच्छेद तिरालीस मनरेगा से संबंधित है। अनुच्छेद तिरालीस मनरेगा से संबंधित है। अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस, अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस ये राष्ट्र, राष्ट्रीय एससी आयोग का गठन करता है। अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस एससी आयोग, अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस क एसटी आयोग और अनुच्छेद 330 ये लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए आरक्षण की व्यवस्था करता है। अनुच्छेद बत्तीस राज्य विधानसभा में अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए आरक्षण की व्यवस्था करता है। तीस करता है अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए, और अनुच्छेद बत्तीस ये राज्य विधानसभा में अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए आरक्षण की व्यवस्था करता है। ठीक है, लोकसभा में तीस और राज्यसभा, राज्य विधानसभा में तीन सौ बत्तीस। आगे देखते हैं समितियां और उनसे संबंधित क्षेत्र। आयंगर रिपोर्ट, आयंगर रिपोर्ट ये संघीय मंत्रिमंडल के पुनर्गठन से संबंधित थी। राजमन्नार आयोग ये आईएएस और आईपीएस पद की समाप्ति करने की सिफारिश से संबंधित है। एम एन एम एन वेंकटचलैया ये संविधान समीक्षा आयोग संबंधित है। दिनेश गोस्वामी समिति ये चुनाव निर्वा-, निर्वाचन से संबंधों से संबंधित है। फिर से सुन लीजिए, दिनेश गोस्वामी समिति बहुत इंपॉर्टेंट है। दिनेश गोस्वामी समिति ये निर्वाचन सुधार से संबंधित है, दिनेश गोस्वामी समिति। अगला है गोलकनाथ केस, ये उच्चतम न्यायालय ने पहली बार संसद में संविधान संशोधन की शक्ति को सीमित किया था गोलकनाथ केस में उच्चतम न्यायालय ने। और अगला देखते हैं संबंधित व्यक्ति और महत्वपूर्ण कथन। भारतीय संघवाद, सहकारी संघवाद, ये जी आइंस्टीन ने कहा। केसी वेयर ने भारत, भारत अर्धसंघीय राज्य है ऐसा कहा। हृदयनाथ कुंजरू ने राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है कहा। आगे देख लेते हैं तीस जनवरी उन्नीस सौ, अब इधर वर्ष लिखा है घटनाएं हैं, देख लेते हैं कौन सी घटनाएं कब हुई। तो तीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे को S C and S T अत्याचार अधिनियम उन्नीस सौ नवासी लागू किया गया। उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम लाया गया। उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम। उन्नीस सौ तिरपन में राष्ट्रीय विस्तार परियोजना। उन्नीस सौ सतासी में भारत का प्रथम विधि विश्वविद्यालय। उन्नीस सौ सतासी भारत का प्रथम विधि विश्वविद्यालय। उन्नीस सौ तिरपन में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग एक्ट उन्नीस सौ तिरपन, सॉरी तिरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे, नाइनटीन नाइन्टी थ्री, उन्नीस सौ तिरानवे राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग एक्ट, ये जरूर ध्यान रखिएगा, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग एक्ट उन्नीस सौ तिरानवे। उन्नीस सौ छियासी में बाल मजदूर और उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, उन्नीस सौ बानवे राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग। आगे देखते हैं पंचायती राज एवं सामुदायिक विकास, भाग नौ, भाग नौ अनुसूची दस, अनुसूची ग्यारह, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से लागू, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे। पंचायती राज राज्य सूची का विषय है और ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषय इसमें सम्मिलित हैं। सांसद जिला परिषद के सदस्य होते हैं इसमें, अनुच्छेद दो सौ तिरालीस देखते हैं।
अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ग्राम सभा, पंचायतों का गठन, पंचायतों की संरचना और स्थान, स्थानों का आरक्षण का प्रावधान करता है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और महिला के संबंध में। आगे देखते हैं ई पंचायतों की अवधि, ये ई जो है ना दो सौ तिरालीस ए बी सी डी यही है, आप दो सौ तिरालीस से जोड़ते रहिएगा, दो सौ तिरालीस ए, दो सौ तिरालीस बी, दो सौ तिरालीस सी, दो सौ तिरालीस डी, इस तरीके से। तो दो सौ तिरालीस ई पंचायतों की अवधि पहले अधिवेशन से पाँच वर्ष तक। अनुच्छेद दो सौ तिरालीस एफ सदस्यों की निहरता इक्कीस वर्ष, और जी में पंचायतों की शक्तियां, प्राधिकार और उत्तरदायित्व तो है। और दो सौ तिरालीस पंचायतों की कर उगाही की शक्ति और उसकी निधियों का प्रावधान करता है। आगे देखते हैं आई, आई वित्त आयोग के गठन का बात करता है दो सौ तिरालीस आई। आगे देखते हैं प्रमुख संविधान संशोधन। तो प्रथम संशोधन देखते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में संविधान के नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया इसमें, और इस अनुसूची में उल्लिखित विषयों को सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति से बाहर रख दिया गया इसको। और सातवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन इसके द्वारा भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया गया और पहले की तीन श्रेणियों को समाप्त कर चौदह राज्यों और छह केंद्र शासित प्रदेशों में इसको विभाजित कर दिया गया। ठीक है ना, ये सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन था। और दसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ, इसमें दादर नागर हवेली को भारतीय संघ में जोड़ा गया। ग्यारहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ, इसमें राष्ट्रपति या उप राष्ट्रपति के निर्वाचन को उपर्युक्त निर्वाचक मंडल में रिक्तता के आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती, ऐसा प्रावधान किया गया। बारहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ में गोवा, दमन दीव भारतीय संघ में शामिल किए गए उन्नीस सौ बासठ में। चौबीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर संसद संविधान के किसी भी हिस्से में मूल अधिकार में भी संशोधन कर सकती है, ऐसा वर्णन किया गया संविधान संशोधन अधिनियम चौबीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर। इकतीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर में लोकसभा सीटों की संख्या दो पाँच सौ पच्चीस से बढ़ाकर पाँच सौ पैंतालीस की गई। तो पाँच सौ पच्चीस से पाँच सौ पैंतालीस इकतीसवें संविधान संशोधन में किया गया, इकतीसवां संविधान संशोधन। छत्तीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचहत्तर में भारतीय संघ में सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में इसके द्वारा प्रस्तावना में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द को जोड़ दिया गया। आगे देखते हैं भाग चार क में नागरिकों के मूल कर्तव्य को जोड़ा गया है। राष्ट्रपति को मंत्रिमंडल की सलाह मानने के लिए बाध्य किया गया है। और चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर राष्ट्रपति के द्वारा विधेयक को पुनर्विचार के लिए एक बार वापस भेजने की शक्ति प्राप्त करता है। और राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात के संदर्भ में आंतरिक अशांति शब्द के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह शब्द रखा गया और संपत्ति के अधिकार को प्राप्त मूल अधिकार का दर्जा समाप्त कर और इससे विधिक अधिकार का दर्जा इसी संविधान संशोधन द्वारा दिया गया। चौवालीसवें की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा। और राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान अनुच्छेद 20 21 को भी समाप्त नहीं किया जा सकता, ऐसा चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा ऐड किया गया। बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी, इसके तहत संसद एवं राज्य विधानमंडल के सदस्यों की व्यवस्था, सदस्यों के मामलों में अयोग्य घोषित करने की व्यवस्था किया गया और दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया है। और अट्ठावनवां देखते हैं, अट्ठावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सतासी, ये संविधान का प्राधिकृत पाठ हिंदी भाषा में उपलब्ध कराया गया है। आगे देखते हैं इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठासी, नागरिकों के मतदान करने की न्यूनतम आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी, इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी, इक्कीस वर्ष से अठारह वर्ष कर दिया गया। ये 69 भी इंपॉर्टेंट है। उनहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे, इसमें संघ शासित प्रदेश दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा प्रदान किया गया और इसके अलावा दिल्ली के सत्तर सदस्यीय विधानसभा की व्यवस्था की गई दिल्ली के लिए। आगे देखते हैं तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे, संसद के नौ संविधान में भाग नौ और तथा ग्यारहवीं अनुसूची जोड़कर पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे, संविधान के भाग नौ का तथा बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। इसके द्वारा शहरी स्थानीय निकायों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। चौरासीवें संविधान संशोधन 2001 लोकसभा एवं राज्य विधानसभा सीटों के पुनर्निर्धारण पर 25 वर्ष के लिए रोक लगा दी गई, मतलब 2026 तक के लिए यथास्थिति 1971 के आधार पर बना दी गई चौरासीवां संविधान संशोधन के द्वारा। छियासीवां, ये भी इंपॉर्टेंट है, छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 प्रारंभिक शिक्षा को मूल अधिकार का दर्जा प्रदान किया गया। अनुच्छेद इक्कीस क के तहत व्यवस्था की गई कि राज्यों को 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा प्रदान करने की व्यवस्था करनी चाहिए। साथ ही इक्यावन क के तहत इसी क के तहत इसी संबंधित ग्यारहवां मूल कर्तव्य इसी में जोड़ा गया छियासीवें संविधान संशोधन में। अनुच्छेद 45 की, की विषय वस्तु बदली गई। इसके तहत राज्य सभी बालकों को 14 वर्ष की आयु पूरी हो जाने तक निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने के लिए उपलब्ध कराने का प्रयास करेगा। आगे देखते हैं इक्यानवा संविधान संशोधन, इक्यानवेवां संविधान संशोधन 2003, इसके द्वारा मंत्री परिषद के आकार को सीमित किया गया, जो कि कुल लोकसभा के सदस्य संख्या के 15% से अधिक नहीं हो सकता। राज्य मंत्रिपरिषद में भी विधानसभा की कुल सदस्य संख्या 15% से अधिक नहीं हो सकती और 12 से भी कम भी नहीं हो सकती। अब देखते हैं सत्तानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2011, सत्तानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम इसमें भी देख लेते हैं। सहकारी समिति बन बनाने का अधिकार अनुच्छेद 19 के तहत मौलिक अधिकार बना दिया गया। अब सहकारी समितियां नाम का नया भाग नौ ख भी जोड़ा गया, किसके तहत? सत्तानवेवां संविधान संशोधन।
सौवां संविधान संशोधन 2015, यह भारत तथा बांग्लादेश के मध्य हस्ताक्षरित भूमि हस्तांतरण से संबंधित था। एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम 2016, इसके तहत वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी संबंधित प्रावधान शामिल है। 101 में जीएसटी, पैसे संबंधित 101 रुपए देते हैं तो जीएसटी 101। एक सौ दोवां संविधान संशोधन अधिनियम 2018, यह राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से संबंधित है। एक सौ दोवां, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया। एक सौ तीन ई डब्ल्यू एस, एक सौ तीन ई डब्ल्यू एस को 10% आरक्षण की व्यवस्था की गई। आगे देखते हैं 104 में, 104 में, एक सौ चारवां संविधान संशोधन अधिनियम 2019, यह लोकसभा एवं राज्यसभा, यह लोकसभा एवं राज्य विधानसभा में अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के स्थान के आरक्षण में 10 वर्ष की वृद्धि तथा लोकसभा राज्य विधानसभा में नाम निर्देश द्वारा आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधि संबंधित उपबंध का समापन। ठीक है, अब राष्ट्रीय दल और उनके चुनाव चिन्ह देख लेते हैं। वैसे इसकी जरूरत नहीं है, चुनाव चिन्ह नहीं पूछेगा, लेकिन फिर देख लीजिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हाथ का पंजा, भारत बीजेपी कमल, बहुजन समाजवादी पार्टी बीएसपी हाथी, असम को छोड़कर असम में कुछ और, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई हसिया और बाली, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी हसिया हथौड़ा और तारा, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी घड़ी, अखिल भारतीय तृणमूल बहन जी, ये जोड़ा फूल, जोड़ा फूल है लेकिन है सिंगल ही, नेशनल पीपल्स पार्टी पुस्तक। चलिए इसी के साथ आपका घटना चक्र फ्लो चार्ट नोट्स में POLITY कंप्लीट होता है। हिस्ट्री, POLITY और इन्वायरमेंट को कंप्लीट किया जा चुका है। अब जैसे ही आपकी अगली सीरीज आती है मार्केट में, वो भी आपको मिल जाएगी। आप वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर ज़रूर से ज़रूर कीजिए, ताकि हमें भी एनर्जी मिले और हम आपके लिए ला सकें। चलिए।